नमस्कार, my name is Rahul, welcome to New Direction Classes 2.0। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पिछले छः महीनों का करंट अफेयर, यानी कि जून से नवंबर तक का। और ये एक रिवीजन क्लास है, तो हम कोशिश करेंगे कि कम से कम समय में हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न इसमें डिस्कस कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रतिवर्ष संयुक्त राष्ट्र द्वारा अफ्रीकी मूल के लोगों हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 31 अगस्त को। सड़सठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया? तो ये मिला है शेरशाह फिल्म को। हाल ही में चर्चा में रहे अमलान बोरगोहेन कौन है? तो ये एक धावक हैं। चर्चा में रहा परख P A R A K H क्या है? तो ये छात्रों के आकलन हेतु एक नियामक है। भारत की आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में किसने रंग स्वाधीनता का आयोजन किया? तो रंग स्वाधीनता का आयोजन किया था संगीत नाटक अकादमी ने। 1 सितंबर 2022 को निम्न में से किस राज्य में नुआखाई जुहार उत्सव, नुआखाई जुहार उत्सव मनाया गया? तो ये मनाया गया उड़ीसा में। प्रतिवर्ष विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 16 सितंबर को। टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर किस देश से हैं? तो ये हैं स्विट्जरलैंड से। 17 सितंबर 2022 को नामीबिया से लाए गए आठ, तो ये चीतों, आठ चीतों को किस राष्ट्रीय उद्यान में छोड़ा गया है? तो इनको छोड़ा गया है कूनो राष्ट्रीय उद्यान में। स्वच्छता ही सेवा अभियान किस राज्य की शुरुआत है? तो ये स्वच्छता ही सेवा अभियान छत्तीसगढ़ राज्य की शुरुआत है। भारत के छिहत्तरवें ग्रांड मास्टर कौन बने हैं? तो भारत के छिहत्तरवें ग्रांड मास्टर बने हैं प्रणव आनंद। हाल ही में किसने, किस बल ने दुनिया का पहला महिला ऊंट सवार दल तैयार किया है? तो दुनिया का पहला ऊंट सवार दल तैयार किया है बीएसएफ ने। ई बाल निदान पोर्टल, ई बाल निदान पोर्टल का संबंध किस आयोग से है? तो ये है राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग से। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 15 सितंबर को। हाल ही में किसने green fins hub, green fins hub launch किया? तो ये लॉन्च किया है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। सितंबर 2022 में किस भारतीय को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया? तो Knight of the Legion of the Honour से सम्मानित किया गया है डॉक्टर स्वाति पीरामल को। सितंबर 2022 में किसे भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया गया है? तो भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह को घोषित किया गया है। देश की पहली डिजिटल एड्रेस सिटी कौन सी होगी? तो ये होगी इंदौर।
किस देश ने सातवें पूर्वी आर्थिक मंच यानी कि ईईएफ की मेजबानी की? तो ये करी है रूस ने। इंडिया डिस्क्रिमिनेशन रिपोर्ट 2022 किसने जारी की? तो ये रिपोर्ट जारी की है ऑक्सफैम इंडिया ने। भारत की पहली सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन फैक्ट्री किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन फैक्ट्री स्थापित की जाएगी गुजरात में। प्रतिवर्ष विश्व बांस दिवस कब मनाया जाता है? तो बांस दिवस मनाया जाता है 18 सितंबर को। देश में पहली बार किस राज्य के विधानमंडल सत्र में महिला विधायकों के लिए एक दिन आरक्षित किया गया है? तो ये आरक्षित किया गया है उत्तर प्रदेश की विधानसभा में। चर्चा में रहा नॉन माडोल क्या है? तो ये एक तूफान का नाम है। सुर्खियों में रहे ओबान, फ्रेडी, सवनाह, आशा, सिबली, सेसा, स्वासा क्या है? तो ये सारे के सारे हैं चीतों के नाम। कजाकिस्तान ने अपने देश की राजधानी नूर सुल्तान का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो नूर सुल्तान का नाम बदलकर अब कर दिया है अस्ताना। हाल ही में कौन सा राज्य खाद्य सुरक्षा खाद्य सुरक्षा एटलस प्रकाशित करने वाला देश का तीसरा राज्य बना है? तो ये बना है झारखंड। कौन सा देश श्रीलंका का सबसे बड़ा द्विपक्षीय ऋणदाता देश बन गया है? तो ये बन गया है भारत। हमने सबसे ज़्यादा ऋण उसको दिया है। कौन सा देश चंद्रमा पर अपना पहला रोवर राशिद भेजने वाला है? तो चंद्रमा पर अपना पहला रोवर राशिद कौन भेजने वाला है? संयुक्त अरब अमीरात। पांग लहब सोब, लहब सोल फेस्टिवल का संबंध किस राज्य से है? तो इस फेस्टिवल का संबंध है सिक्किम राज्य से। 19 सितंबर 2022 को आईएनएस अजय को कहां से सेवामुक्त किया गया? तो आईएनएस अजय को सेवामुक्त किया गया था मुंबई से। सैफ महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है बांग्लादेश ने। किस देश ने विश्व में पहली बार वन्यजीव आर्कटिक भेड़िए का सफलतापूर्वक क्लोन बनाया है? तो ये क्लोन बनाया है चीन ने। सीएम दाहेसी वेब पोर्टल किस राज्य के द्वारा लॉन्च किया गया? सीएम दाहेसी वेब पोर्टल ये लॉन्च किया है मणिपुर ने। प्रतिवर्ष विश्व अल्जाइमर दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है साथियों 21 सितंबर को। वर्तमान में Asia Pacific Institute of Broadcasting Development यानी कि AIBD के अध्यक्ष कौन है? तो AIBD के अध्यक्ष हैं अपना भारत देश। देश की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा किन दो शहरों के बीच शुरू हो गई? तो ये क्रूज सेवा शुरू हो गई वाराणसी और बोगीबिल के बीच में। स्केल ऐप का संबंध किससे है? तो स्केल ऐप का संबंध है चमड़ा उद्योग से। WTA Chennai open 2022 का एकल खिताब किसने जीता? तो ये जीता है लिंडा फुहविरटोवा ने।
हाल ही में कौन नॉर्थ चैनल को पार करने वाले पूर्वोत्तर क्षेत्र के पहले और सबसे अधिक आयु के भारतीय तैराक बन गए हैं? तो ये हैं Elvis Hazarika. Global fintech fest 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? तो ये हुआ था मुंबई में। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है 21 सितंबर को। हाल ही में कौन नॉर्थ चैनल पार करने वाले एशिया के पहले पैरा स्विमर बन गए हैं? तो पैरा स्विमर कौन है? सतेंद्र सिंह लोहिया। 22 सितंबर 2022 को स्वदेशी diving sport vessels INS Nistar व आईएनएस निपुण को कहां पर लॉन्च किया गया? तो इनको लॉन्च किया गया है विशाखापट्टनम से। हाल ही में भारत और अमेरिका के तटरक्षक बल ने कहां पर संयुक्त एक्सरसाइज अभ्यास का आयोजन किया है? तो ये एक्सरसाइज का नाम है अभ्यास, इसका आयोजन हुआ है चेन्नई में। किस देश ने? तो ये है यूएन, तो UN inter agency task force और प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल WHO special programme 2022 ये किसने जीता है? तो ये जीता है भारत ने। चर्चा में रहा हेम हेमकोश शब्द किस भाषा का है? तो यह है असमिया भाषा का। प्रतिवर्ष वर्ल्ड राइनो डे कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 22 सितंबर को। भारत का पहला डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व किस राज्य सरकार ने अधिसूचित किया है? तो ये किया है तमिलनाडु सरकार ने। 2 अक्टूबर से 25 जनवरी 2023 तक किस राज्य में खेल महाकुंभ का आयोजन किया जाएगा? तो यह किया जाएगा उत्तराखंड राज्य में। वर्ष 2023 में कौन सा देश पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा? तो 2023 में ब्रिक्स सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा दक्षिण Africa. E learning platform Bharat Vidya का शुभारंभ किसने किया? तो ये किया है निर्मला सीतारमण जी ने। कौन सा देश वर्ष 2023 में पहली मोटो ग्रैंड प्रिक्स विश्व चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा भारत। प्रतिवर्ष भारतीय सेना द्वारा हाइफा दिवस कब मनाया जाता है? तो हाइफा दिवस मनाया जाता है 23 सितंबर को। किस राज्य ने बेटियों की सुरक्षा के लिए हमर बेटी हमर मान, हमर बेटी हमर मान अभियान शुरू करने की घोषणा की है? तो ये की है छत्तीसगढ़ राज्य ने। हाल ही में किस राज्य में देश का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार स्थापित किया गया? तो ये किया गया सिक्किम में। बाल विवाह को मिटाने के लिए अलीवा पहल किस राज्य से संबंधित है? तो ये पहल संबंधित है उड़ीसा राज्य से। झूलन गोस्वामी किस खेल से संबंधित है? झूलन गोस्वामी संबंधित है क्रिकेट से।
प्रतिवर्ष भारत में अंत्योदय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 25 सितंबर को। चर्चा में रहा ऑपरेशन मेघ चक्कर किससे संबंधित है? तो ऑपरेशन मेघ चक्कर संबंधित है बाल यौन शोषण से। देश का दूसरा नैनो खाद प्लांट कहाँ स्थापित किया गया? तो ये किया गया है प्रयागराज, उत्तर प्रदेश में। किस राज्य में बधुकम्मा उत्सव की शुरुआत की गई? तो बधुकम्मा उत्सव की शुरुआत की गई है तेलंगाना राज्य में। दिलीप ट्रॉफी 2021-22 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है पश्चिमी क्षेत्र ने। जॉर्जिया मेलोनी किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो ये बनी है इटली की प्रधानमंत्री। हाल ही में चर्चा में रहा नोरू क्या है? तो नोरू एक चक्रवात है। स्वच्छ टॉयकथॉन नामक प्रतियोगिता किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च की गई? तो स्वच्छ टॉयकथॉन ये शुरू की गई है आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा। हाल ही में किस भारतीय लेखिका को हरमन कैस्टन पुरस्कार 2022 दिया गया? तो ये मिला है मीना कंदासामी को। प्रतिवर्ष विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है सताईस सितंबर को। सताईस सितंबर 2022 को किस मंत्रालय ने जलदूत ऐप लॉन्च की? तो जलदूत ऐप लॉन्च की ग्रामीण विकास मंत्रालय ने। किसे बावनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिए जाने की घोषणा हुई? तो ये आशा पारेख को। एडोब ऑफ द यूनिकॉर्न नाम का गेंडों के लिए स्मारक कहाँ स्थापित है? कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है असम में। रोस हसन नाह त्योहार, रोस हसनाह त्योहार किस धर्म से संबंधित है? तो ये संबंधित है यहूदी धर्म से। पोषक अनाज अवार्ड 2022 किसे मिला? तो ये मिला है छत्तीसगढ़ राज्य को। प्रतिवर्ष विश्व रेबीज दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 28 सितंबर को। कदमा जैव विविधता पार्क का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो इसका उद्घाटन किया गया है जमशेदपुर में। हाल ही में चर्चा में रहा ऑपरेशन ऑक्टोपस किससे संबंधित है? तो ये ऑपरेशन था ईडी और एनआईए का। रानीपुर वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो रानीपुर वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है उत्तर प्रदेश में। हाल ही में भारत की तरफ से किसने संयुक्त समुद्री बल के वार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस में भागीदारी की? तो ये है आईएनएस सुनयना ने। प्रतिवर्ष हृदय दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 29 सितंबर को।
जॉन ग्रोवर का संबंध किस देश से है? किस देश से है? तो इनका संबंध है चीन से। देश का पहला कोचिंग हब कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो ये विकसित किया जा रहा है जयपुर में। विश्व हरित अर्थव्यवस्था शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये आयोजित हुआ दुबई में। पर्यटन पर्व 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन हुआ था मुंबई में। वर्ष 2021 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान किसे प्रदान किया गया? तो ये मिला कुमार सानू को। 28 सितंबर 2022 को किस किसे भारत का महान्यायवादी नियुक्त किया गया? आंसर is R Venkat Ramani. अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 30 सितंबर को। विश्व का सबसे बड़ा सफारी पार्क किस राज्य में स्थित है? किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? ये स्थापित किया जाएगा हरियाणा में। पुलमपारा भारत की पहली डिस्टर्ब रूप से साक्षर पंचायत किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है केरल में। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान है? तो इसमें भारत का स्थान है चालीसवां। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री डेयरी प्लस योजना का शुभारंभ किया है? तो ये किया है मध्य प्रदेश ने। हाल ही में जारी टाइम्स हंड्रेड नेक्स्ट की सूची में कौन एक भारतीय शामिल है? तो ये शामिल है आकाश अंबानी। हाल ही में तेरहवें फिक्की वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये हुआ नई दिल्ली में। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस कब मनाया जाता है? आंसर is एक अक्टूबर। हाल ही में यूनेस्को ने कितने भारतीय विरासत वस्तुओं की सूची जारी की है? तो ये जारी की है पचास वस्तुओं की सूची। एक अक्टूबर 2022 को किस राज्य में शांति और अहिंसा विभाग के गठन को मंजूरी दी गई है? तो राजस्थान में। आसरा पेंशन किस राज्य सरकार की एक पेंशन योजना है? तो ये है तेलंगाना की। अंबेडकर ए लाइफ किसकी रचना है? तो ये है शशि थरूर की। डोनेस्टक, लुहान्स्क, जोपोरिजिया व खेरसोन किस देश के हिस्से हैं? तो ये हैं यूक्रेन के। किसे फिजियोलॉजी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है? तो फिजियोलॉजी में नोबेल पुरस्कार किसे मिलेगा? स्वांते पाबो को। Mahatma Gandhi rural industrial park योजना किस राज्य से संबंधित है? तो ये संबंधित है छत्तीसगढ़ से। हाल ही में किसे इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल फेडरेशन का उपाध्यक्ष चुना गया है? Answer is Anil Kumar. पहले स्वदेशी विकसित हल्के लड़ाकू helicopter, light combat helicopter LCH को किस नाम से वायुसेना में शामिल किया गया? तो किस नाम से शामिल किया गया? प्रचंड से। भौतिकी में वर्ष 2022 का नोबेल पुरस्कार किन्हें प्राप्त हुआ? तो ये साथियों मिला है तीन लोगों को, Alain Aspect, John F Clauser, Anton Zeilinger. हाल ही में किसे यूएनएसडीजी एक्शन अवार्ड्स में चेंज मेकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये चेंज मेकर पुरस्कार मिला है सृष्टि बख्शी को। प्रतिवर्ष विश्व पर्यावास दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया, मनाया जाता है अक्टूबर के पहले सोमवार को। फीबा महिला बास्केटबॉल विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता? ये जीता अमेरिका ने। वर्ष 2022 के लिए स्वस्थ रामानुजन पुरस्कार किसे दिया जाएगा? तो ये दिया जाएगा यूनिकिंग टैंक को। हाल ही में किसने रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज 2022 का खिताब जीता? तो ये जीता है इंडिया लीजेंड्स ने। पंद्रहवां अंतर्राष्ट्रीय सूफी रंग महोत्सव 2022 कहाँ आयोजित हुआ? ये आयोजित हुआ अजमेर, राजस्थान में। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस कब मनाया जाता है? डॉल्फिन दिवस मनाया जाता है 5 अक्टूबर को। गति शक्ति पोर्टल लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो ये है गुजरात। एफआईएच वर्ष 2021-22 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर किसे चुना गया? Answer is P R Sreejesh. 2022 का साहित्य नोबेल पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ? तो 2022 का साहित्य नोबेल पुरस्कार मिला है एनी एनॉक्स को। ईरानी कप 2022 किसने जीता? तो ये जीता है शेष भारत। यूपीआई पर रुपए क्रेडिट कार्ड के इस्तेमाल पर कितने रुपए तक के लेन देन पर कोई शुल्क नहीं लगेगा? तो आंसर is 2000। 2000 रुपए तक के लेन देन पर कोई भी शुल्क नहीं लगेगा। खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा कहां पर स्फूर्ति मेले का आयोजन किया गया? तो ये आयोजन किया गया नई दिल्ली में। प्रतिवर्ष भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है 8 अक्टूबर को। हाल ही में किस राज्य में 3 प्रांतीय सशस्त्र सीमा बल की महिला बटालियन स्थापित की गई है? Answer is Uttar Pradesh.
Advance supervisory monitoring system Daksh किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो दक्ष सिस्टम लॉन्च किया गया है आरबीआई द्वारा। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी सभा का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया नई दिल्ली में। वार्षिक उत्सव श्री मनोत श्री मनोत्सवम का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो ये किया गया है आंध्र प्रदेश में। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने अपनी तरह का पहला पक्षी महोत्सव शुरू किया? तो ये शुरू किया है जम्मू कश्मीर ने। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में कौन योगासन में स्वर्ण जीतने वाले पहले खिलाड़ी बने? तो ये बनी है पूजा पटेल। प्रतिवर्ष भारत में वन्य जीव सप्ताह कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दो अक्टूबर से आठ अक्टूबर तक। किस राज्य में स्थित माओमलुह गुफा को यूनेस्को के दुनिया के पहले सौ आई यू जी एस भूवैज्ञानिक स्थलों में से एक के रूप में चुना गया है? तो ये गुफा कहाँ स्थित है? मेघालय में। प्रतिवर्ष विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 10 अक्टूबर को। हाल ही में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने चीतों की निगरानी के लिए कितने सदस्यीय टास्क फोर्स का गठन किया है? तो यह है नौ सदस्यीय। हाल ही में किस राज्य में देश के सबसे बड़े मिलेट प्रसंस्करण उद्योग का लोकार्पण किया गया? तो यह किया गया है छत्तीसगढ़ में। किसने आईबीएसएफ वर्ल्ड बिलियर्ड्स चैंपियनशिप में पच्चीसवां विश्व खिताब जीता? तो आंसर is Pankaj Advani. विश्व की सबसे ऊंची शिव प्रतिमा विश्वास स्वरूपम का लोकार्पण कहाँ किया गया? तो विश्वास स्वरूपम का लोकार्पण राजसमंद, राजस्थान में। 31 मार्च 2023 को भारत का पहला बहुकला सांस्कृतिक केंद्र कहाँ खोला जाएगा? तो ये खोला जाएगा मुंबई में। मालाबार नौसैनिक अभ्यास 2022 की मेजबानी किसने करी? तो मालाबार एक्सरसाइज की मेजबानी करी थी जापान ने। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 11 अक्टूबर को। सतत पर्वतीय विकास शिखर सम्मेलन 11 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो ये हुआ था लेह में। अक्टूबर 2023 में कौन सा राज्य है जिसमें राष्ट्रीय खेलों की, जो राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा गोवा। किस मंत्रालय ने टेली मानस पहल शुरू की है? तो ये शुरू की है स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने।
आतंकवाद विरोधी अभ्यास 2022 कहां पर आयोजित हुआ? तो ये हुआ था मानेसर, हरियाणा में। हाल ही में किसने एजुकेशन 4.0 रिपोर्ट जारी की है? तो ये की है विश्व आर्थिक मंच ने। प्रतिवर्ष विश्व अर्थराइटिस दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है साथियों 12 अक्टूबर को। 9 नवंबर 2022 को किसने भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्यभार संभाला? तो 9 नवंबर को न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़। असमानता सूचकांक में कमी लाने की नवीनतम प्रतिबद्धता 2022 में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया? तो भारत को मिला है 123वां रैंक। वाडा एथलीट बायोलॉजिकल पासपोर्ट संगोष्ठी 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया नई दिल्ली में। टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में शीर्ष प्रदर्शन करने, करने वाला संस्थान कौन सा है? तो यह है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। हाल ही में किस देश ने सूर्य के रहस्यों को जानने के लिए कुआफू वन उपग्रह लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है चाइना ने। 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 में पदक तालिका में कौन शीर्ष पर रहा? तो ये है सर्विसेज स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड। पहला विश्व स्लोथ बियर दिवस कब मनाया गया? ये मनाया गया 22 अक्टूबर को। फुटबॉल फॉर ऑल किस राज्य की पहल है? तो ये पहल है उड़ीसा की। पीएम डिवाइन योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? तो पीएम डिवाइन योजना संबंधित है पूर्वोत्तर क्षेत्र से। किस राज्य ने भारत के पहले कड़ावुर सिलेंडर लोरिस अभ्यारण्य को अधिसूचित किया है? तो ये अधिसूचित किया है तमिलनाडु ने। 13 अक्टूबर 2022 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस संस्थान में परम कामरूप सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन किया? तो ये कहां पर किया है? आईआईटी गुवाहाटी में। Mercer CFA global pension index 2022 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? तो ये रहा है आइसलैंड। सातवें इंडिया आर्ट फेस्टिवल 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? ये किया गया नई दिल्ली में। आयुर्वेद दिवस 2022 की थीम क्या रही? तो ये थीम थी हर दिन हर घर आयुर्वेद। इसरो द्वारा लॉन्च किया गया L V M three M two one web India one mission क्या है? तो ये एक संचार उपग्रह है। देश का 33वां हाथी रिजर्व कौन सा होगा? तो ये होगा तराई हाथी रिजर्व। एफ ए टी एफ की ब्लैक लिस्ट में शामिल होने, शामिल होने वाला भारत का पड़ोसी देश कौन सा है? तो ये है साथियों म्यांमार।
अंडर तेईस विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहली भारतीय, पहले भारतीय कौन है? तो ये है अमन सहरावत। भारत और किस देश के बीच संयुक्त मानवीय सहायता अभ्यास टाइगर ट्रम्प आयोजित किया गया? तो ये किस किस देश के बीच में था? तो ये था भारत और अमेरिका के बीच। हाल ही में बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान सितांग का नाम किस देश ने दिया? तो ये सितांग दिया था थाईलैंड ने। हाल ही में किस संस्थान को राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार 2021-22 से सम्मानित किया गया? तो आईआईटी मद्रास को। प्रतिवर्ष संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। 26 अक्टूबर 2022 को किस राज्य में नव वर्ष बेस्तु वर्ष मनाया गया? तो ये मनाया गया गुजरात में। From dependence to self reliance पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं डॉक्टर बिमल जालान। हाल ही में डीआरडीओ ने अग्नि प्राइम मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ से किया? तो ये किया एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप उड़ीसा से। विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है? तो ये साथियों मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। संयुक्त राष्ट्र का सताईसवां जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? ये आयोजित हुआ मिस्र में। थुंडी और कदमत समुद्र तटों को प्रतिष्ठित ब्लू फ्लैग प्रमाण प्राप्त हुआ, यह कहाँ स्थित है? तो ये दोनों के दोनों तट स्थित हैं लक्षद्वीप। चर्चा में रही नेरल माथेरान टॉय ट्रेन किस राज्य में संचालित होती है? तो ये संचालित होती है महाराष्ट्र में। हाल ही में कहाँ से मैं भी सुभाष अभियान की शुरुआत की गई? तो ये शुरुआत हुई लेह से। International federation of film critics ने किसे सर्वकालीन सर्वश्रेष्ठ भारतीय फिल्म घोषित किया? तो ये फिल्म है पाथेर पंचाली। हाल ही में किस देश ने किसने देश की सबसे बड़ी पुरुष प्रतियोगिता मिस्टर इंडिया 2022 का खिताब जीता? तो पुरुष प्रतियोगिता मिस्टर इंडिया 2022 का खिताब जीता है विनीत शर्मा ने। भारतीय सेना का इन्फेंट्री दिवस कब मनाया जाता है? तो इन्फेंट्री दिवस मनाया जाता है 27 अक्टूबर को। छठ पूजा का पर्व कब मनाया जाता है? तो ये कार्तिक शुक्ल की चतुर्थी से सप्तमी तक मनाया जाता है। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो ये है फिजी। भारत और किस देश के बीच सिम्बेक्स 2022 अभ्यास का आयोजन किया गया? तो ये हुआ था भारत और सिंगापुर के बीच। हाल ही में किस देश व केंद्र शासित प्रदेश में देश या किस, तो ये यहाँ पर आएगा, किस केंद्र शासित प्रदेश में समृद्धि 2022-23 योजना की शुरुआत की गई? तो ये शुरुआत की गई दिल्ली में। चर्चा में रही आकांक्षा व्यवहारे किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है भारोत्तोलन से। हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला oral Covid nineteen vaccine launch किया? तो ये लॉन्च किया है चीन ने। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 31 अक्टूबर को। भारत और किस देश के बीच गरुड़ सेवन अभ्यास आयोजित किया गया? तो ये था भारत और फ्रांस के बीच। हाल ही में किसने ग्लोबल टीबी रिपोर्ट 2022 जारी की? तो ये संस्था कौन सी है? विश्व स्वास्थ्य संगठन है। एशिया की पहली पैथोजन रिडक्शन मशीन का शुभारंभ कहाँ से हुआ? तो ये हुआ लखनऊ से। सरस फूड फेस्टिवल 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो सरस फूड फेस्टिवल का आयोजन हुआ था नई दिल्ली में। सुल्तान जोहोर हॉकी कप 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता भारत ने। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मंकी पॉक्स का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो मंकी पॉक्स का नाम है अब एम पॉक्स। टीबी मुक्त भारत अभियान के लिए किसे राष्ट्रीय राजदूत के रूप में नामित किया गया है? तो ये कौन है? दीपा मलिक। रिहैब परियोजन, परियोजना का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो ये हुआ है उत्तराखंड में। मोना लोआ ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? ये स्थित है अमेरिका में। वर्ल्ड ऑफ द ईयर 2022, ये है वर्ड ऑफ द ईयर 2022 किसे घोषित किया गया? तो वर्ड ऑफ द ईयर है, ये है गैस लाइटिंग। देश का पहला जियो फाइव जी सेवाएं प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? तो ये होगा गुजरात। वर्तमान में भारत के विदेश सचिव कौन है? Answer is Vijay Mohan Kwatra. हाल ही में किसे यूनेस्को एशिया प्रांत पुरस्कार 2022 में अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया? तो ये हैं छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय को। हाल ही में किस राज्य ने देश की पहली एकीकृत रॉकेट सुविधा स्थापित किए जाने की घोषणा की है? Answer is Telangana. हाल ही में किसे भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष बनाया गया? तो ये है पीटी उषा। किस राज्य ने गंगा जल आपूर्ति योजना का लोकार्पण किया? तो आंसर इज बिहार. किस देश ने पहली बार डेविस कप टेनिस 2022 का खिताब जीता? तो ये पहली बार जीता है कनाडा ने।
प्रतिवर्ष राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 26 नवंबर को। कहां पर सर्वे वेसल्स परियोजना का जहाज इक्षक लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च किया गया है चेन्नई में। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच द्विपक्षीय सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास ऑस्ट्रा हिंद 2022 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये है राजस्थान। जस्टिस मोबाइल ऐप का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो जस्टिस मोबाइल ऐप का शुभारंभ किया गया है श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा। जी ट्वेंटी शेरपा बैठक भारत के कौन से शहर में आयोजित की जाएगी? उदयपुर, राजस्थान। सताईस नवंबर 2022 को राष्ट्रीय कैडेट कोर की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो ये थी चौहत्तरवीं वर्षगांठ। अंतर्राष्ट्रीय महिला हिंसा उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 25 नवंबर को। भारतीय वायुसेना द्वारा कहां पर समन्वय 2022 समन्वय 2022 अभ्यास आयोजित किया गया? तो ये हुआ था आगरा में। किस बैंक ने भारत का पहला स्टिकर आधारित debit card first app launch किया? तो ये लॉन्च किया आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने। मॉर्निंग कंसल्ट के अनुसार विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता कौन है? तो ये है नरेंद्र मोदी जी। सोन जल 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया जम्मू कश्मीर में। कौन सा फुटबॉलर पांच वर्ल्ड कप में गोल करने वाला पहला खिलाड़ी बन गया है? Answer is Cristiano Ronaldo. Post harvest management centre और रूरल कलेक्शन सेंटर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो ये किया गया है त्रिपुरा में। भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास गरुड़ शक्ति आयोजित किया गया? तो गरुड़ शक्ति हुआ था भारत और इंडोनेशिया के बीच। हिंद प्रशांत क्षेत्रीय वार्ता 2022 कहां पर आयोजित की गई? तो ये की गई नई दिल्ली में। 24 नवंबर 2022 को अनवर इब्राहिम ने, अब अनवर इब्राहिम किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं या इन्होंने प्रधानमंत्री की शपथ ली है? तो आंसर is Malaysia. वर्ष 2021 के लिए तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार में किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है? Answer is captain Bhawani Singh Samyal. चर्चा में रहा कडालेकाई प्रीसे उत्सव किस राज्य से संबंधित है? तो ये संबंधित है कर्नाटक से। 24 नवंबर 2022 को असीम मुनीर किस देश के सेना प्रमुख नियुक्त किए गए? Answer is Pakistan. 24 नवंबर 2022 को प्रोजेक्ट 15 बी वाई के दूसरे जहाज को भारतीय नौसेना को सौंपा गया, तो इसका नाम क्या है? इसका नाम है मोर मुगाव।
प्रतिवर्ष लाचित दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 24 नवंबर को। बहत्तरवीं इंटर सर्विसेज वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2022-23 किसने जीती? आर्मी रेड ने। नवंबर 2022 में किस देश में दसवां भारतीय फिल्म महोत्सव आयोजित किया गया? ये किया गया दक्षिण कोरिया में। किसने छठवीं बधिर टी ट्वेंटी राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 जीती? तो ये जीती हरियाणा ने। हाल ही में किस भारतीय को यूएन के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार चैंपियंस ऑफ the earth 2022 से सम्मानित किया गया? तो ये हैं पूर्णिमा देवी बर्मन। हाल ही में भारत, मोजाम्बिक और किस अन्य देश के बीच पहला त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास आयोजित किया गया? तो ये थे तंजानिया। हाल ही में किस देश ने फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का खिताब जीता? तो ये जीता है स्पेन ने। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में देश का सबसे बड़ा भूल भुलैया उद्यान और मियावाकी वन का उद्घाटन किया? तो ये किया है गुजरात में। चर्चा में रही माछू नदी किस राज्य में स्थित है? तो ये भी कहाँ है? गुजरात में। किसके सहयोग से भारत ने फुटबॉल फॉर स्कूल पहल की लॉन्च की? तो किसके साथ सहयोग किया है? फीफा के साथ। किस भारतीय न्यायालय के द्वारा टू फिंगर टेस्ट पर रोक लगा दी गई? तो ये उच्चतम न्यायालय ने टू फिंगर टेस्ट पर रोक लगा दी। चर्चा में रहा मानगढ़ धाम किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है राजस्थान में। भारत का तिरपनवां टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो ये है रानीपुर टाइगर रिजर्व। वर्ष प्रतिवर्ष भारतीय भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 11 दिसंबर को। हाल ही में कहां पर उत्तर भारत का पहला hyper scale data centre Yotta D one का लोकार्पण किया गया? तो ये किया गया है ग्रेटर नोएडा में। वर्ष 2022 का बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो ये मिला है डॉक्टर माधव हांडा को। 2022 का 18वां अंतर्राष्ट्रीय टेलीमेडिसिन सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये किया गया है कोची में। Khelo India national university games 2023-24 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो ये करेगा उत्तर प्रदेश। राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है?
तो ये मनाया जाता है 11 नवंबर को। भारतीय सेना ने किस राज्य में वालोंग मेला का आयोजन किया? तो ये किया था अरुणाचल प्रदेश में। हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को 4 स्टार स्टाइट स्टेशन प्रमाण से सम्मानित किया गया? तो ये है भोपाल रेलवे स्टेशन। किसे अखिल भारतीय रबड़ उद्योग संघ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? Answer is Ramesh Kejriwal. दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित मतदान केंद्र ताशीगंग कहाँ स्थित है? ये स्थित है हिमाचल प्रदेश में। नवंबर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। यह ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चलाई गई? ये चलाई गई चेन्नई और मैसूर के बीच में। नवंबर 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण किया? तो ये स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण किया बेंगलुरु में। 2 नवंबर 2022 को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने कहां से इंटरसेप्टर ए डी वन मिसाइल का पहला सफल उड़ान परीक्षण किया? तो ये किया अब्दुल कलाम द्वीप उड़ीसा से। किस राज्य में लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 का शुभारंभ किया गया? ये किया गया मध्य प्रदेश में। सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2022 कब मनाया गया? ये इकतीस, 31 अक्टूबर से 6 नवंबर तक। रक्षा अभ्यास ऑपरेशन विजिलेंस स्टॉर्म दक्षिण कोरिया और किस देश के बीच आयोजित किया जाता है? तो ये होता है दक्षिण कोरिया और अमेरिका के बीच। हाल ही में पहला बायोस्फीयर रिजर्व के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाएगा? तो ये होगा 3 नवंबर। किसने विश्व पहेली चैंपियनशिप में 11 साल बाद भारत के लिए पहला रजत पदक जीता? Answer is Prasanna Seshadri. Adani new industries limited द्वारा किस राज्य में देश की सबसे बड़ी पवन टरबाइन स्थापित की गई? तो ये की गई है गुजरात में। कहां पर दुनिया की पहली वैदिक घड़ी की आधारशिला रखी गई? Answer is Ujjain. 103वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग से। वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? ये किया गया लंदन में। राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्त किया गया है किशोर कुमार बासा को।
किसे फ्रांसीसी फ्रांसीसी सरकार द्वारा सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये है अरुणा साई राम को। किस देश ने एशियाई महाद्वीप में शतरंज टूर्नामेंट 2022 में महिला वर्ग का खिताब जीता? तो ये जीता है टीवी नंदिधा ने। देश का पहला डबल डेकर एक्सप्रेस वे कौन सा होगा? ये होगा नोएडा। नवंबर 2022 में कहां पर रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नेवी और भारतीय नौसेना ने समुद्री भागीदारी अभ्यास किया है? तो ये किया है बंगाल की खाड़ी में। प्रतिवर्ष विश्व रेडियोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर इज 8 नवंबर। किसने बैट्स एप्लीकेशन लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है प्रसार भारती ने। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस वर्ष तक मथुरा वृंदावन को शुद्ध शून्य उत्सर्जन पर्यटन स्थल बनाए जाने की घोषणा की है? तो वर्ष 2041 तक। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? आंसर इज 12 नवंबर। किस राज्य में अमूर फॉल्कन फेस्टिवल आयोजित किया गया? तो ये किया गया मणिपुर में। 2025 कबड्डी विश्व कप कहां पर होगा? ये आयोजित होगा वेस्ट मिडलैंड्स में। 11 नवंबर 2022 को ई कुंभ पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया? ये लॉन्च किया गया द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। भारतीय जैविक डेटा सेंटर का उद्घाटन कहां पर किया गया? ये किया गया है फरीदाबाद में। 12 नवंबर 2022 को किसे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का दोबारा से अध्यक्ष चुना गया है? Answer is Greg Barclay. इकतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला, इकतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला कहां पर आयोजित किया गया? ये किया गया नई दिल्ली में। आईसीसी टी ट्वेंटी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है साथियों इंग्लैंड ने। प्रतिवर्ष विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 14 नवंबर को। 14 नवंबर 2022 को किसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 दिए जाने की घोषणा हुई है? तो ये है साथियों शरत कमल अचंता। हाल ही में किसे आसियान ने, हाल ही में आसियान ने किस देश को सैद्धांतिक रूप से अपना ग्यारहवां सदस्य के लिए स्वीकृति प्रदान की है? तो ये है Timor Leste. Google for doodle 2022 प्रतियोगिता का विजेता कौन रहा? Answer is Shlok Mukherjee.
झारखंड का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 15 नवंबर को। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी द्वारा कहां पर इन our life time अभियान शुरू किया गया? तो ये शुरू किया गया है मिस्र में। अंडर 19 पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा श्रीलंका। 19 नवंबर से 6 दिसंबर 2022 तक कहां पर अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन होगा? ये है हरियाणा। किस भारतीय को Australian of the year award 2022 से सम्मानित किया गया? Answer is Amar Singh. G twenty शिखर सम्मेलन 2022 कहां आयोजित किया गया? तो ये किया गया इंडोनेशिया में। नताशा पिरक मुसर किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई है? तो ये है स्लोवेनिया की। 14 नवंबर 2022 को भारत और किस देश के बीच युद्ध अभ्यास 2022 शुरू हुआ? तो ये शुरू, शुरू हुआ भारत और अमेरिका के बीच में। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 16 नवंबर को। 15 नवंबर 2022 को किसने डिजिटल शक्ति अभियान 4.0 की शुरुआत की? राष्ट्रीय महिला आयोग ने। किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी ने आर्टेमिस 1 मिशन लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी ने। हाल ही में जारी क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान रहा? तो भारत रहा इस पे 8वें स्थान पर। Satyajit Ray life time achievement award 2022 से किसे सम्मानित किया गया? Answer is Carlos Saura. हाल ही में किस समूह द्वारा ग्लोबल शील्ड योजना, तो ग्लोबल शील्ड योजना लॉन्च की गई? तो ये लॉन्च की है जी सेवन ग्रुप के द्वारा। नवंबर 2022 में किसे नीति आयोग का पूर्णकालिक सदस्य नियुक्त किया गया है? Answer is doctor Arvind Virmani. हाल ही में कौन सा देश विश्व में दूसरा सबसे अधिक इस्पात का उत्पादन करने वाला देश बन गया है? So answer is Bharat. Uttarakhand उच्च न्यायालय ने उत्तराखंड उच्च न्यायालय नैनीताल से कहां स्थानांतरित किया जाएगा? तो ये स्थानांतरित होगा नैनीताल से हल्द्वानी। प्रतिवर्ष जनजातीय गौरव दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 15 नवंबर को। काशी तमिल संगमम कहां पर आयोजित हुआ? तो ये आयोजित हुआ वाराणसी में।
अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ के एथलीट कमीशन में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो ये बने हैं शरत कमल। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट किस राज्य में आयोजित किया गया? तो ये किया गया मिजोरम में। हाल ही में किस भारतीय मूल के नोबेल विजेता को ब्रिटेन के ऑर्डर ऑफ मेरिट पुरस्कार, कौन सा पुरस्कार? ऑर्डर ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आंसर is Venki Ramakrishnan. किस देश ने महिला पेशेवर tennis tournament Billie Jean King Cup का खिताब जीता? तो ये खिताब जीता है स्विट्जरलैंड ने। कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को अवार्ड, यह है वर्ड ऑफ द ईयर 2022 चुना है? तो कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने चुना है होमर को। सो आंसर is Homer. प्रति प्रति वर्ष देश में नवजात शिशु देखभाल सप्ताह कब मनाया जाता है? तो ये 15 से 21 नवंबर को। 14 से 25 नवंबर 2022 तक किस देश में C I T E S C O P nineteen की बैठक आयोजित हुई? तो ये हुई पनामा में। पेरिस ओलंपिक और पैरा ओलंपिक 2024 का शुभंकर क्या है? आंसर is Phrygian cap. भारतीय सेना की पहली महिला स्काई डाइवर कौन बनी है? तो ये है लांस नायक मंजू। हाल ही में किस देश ने excellence in leadership for family planning award 2022 जीता? तो ये जीता है भारत ने। विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? आंसर is 19 नवंबर। हाल ही में कौन एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है? तो ये बनी है मनिका बत्रा। भारतीय वायुसेना का वार्षिक शो एयर फेस्ट 2022 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये आयोजित हुआ नागपुर में। फीफा पुरुष विश्व कप 2022 कहाँ पर आयोजित हुआ? तो ये है कतर। किस राज्य सरकार ने अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया? तो अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया है त्रिपुरा ने। चर्चा में रहे, चर्चा में रही बाली यात्रा का संबंध किस राज्य से है? तो बाली यात्रा संबंधित है ओडिशा राज्य से। 19 नवंबर 2022 गांधी मंडेला फाउंडेशन द्वारा शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ये दलाई लामा को। किस देश ने भारत के साथ young professionals scheme, young professionals scheme शुरू करने की घोषणा की है? तो answer is Britain. World television day कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 21 नवंबर को।
तिरपनवें international film festival of India में किसे Indian film personality of the year 2022 चुना गया? Answer is Chiranjeevi. हाल ही में जारी नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो भारत रहा है इकसठवें स्थान पर। 20 नवंबर 2022 को किसने छठी बार एटीपी फाइनल्स टेनिस टूर्नामेंट का खिताब जीता? सो आंसर is Novak जोकोविच। प्रतिवर्ष विश्व मत्स्य दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 21 नवंबर को। हाल ही में किस देश ने अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल हवासोंग 17 का परीक्षण किया? तो ये किया है उत्तर कोरिया ने। हाल ही में किसने घर वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने। हाल ही में किस राज्य ने भारत का पहला हाथी मृत्यु लेखा परीक्षा ढांचा पेश किया? तो ये किया है तमिलनाडु ने। 21 नवंबर 2022 को भारतीय सेना ने कहां पर एक एकीकृत अग्निशक्ति अभ्यास शत्रुनाश आयोजित किया? तो ये किया श्री गंगानगर में। किसे 22वें विधि आयोग यानी कि लॉ कमीशन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो आंसर is Rituraj Awasthi. हाल ही में कौन पहले केरल ज्योति पुरस्कार के लिए चुने गए हैं? तो ये चुने गए हैं वासुदेव नायर। किस राज्य में अंतर्राष्ट्रीय पुष्कर मेला 2022 का आयोजन किया गया? तो ये है राजस्थान। आसियान भारत स्मारक शिखर सम्मेलन में भारत का नेतृत्व कौन करेंगे? तो आंसर is Jagdeep Dhankhar. सिखों के प्रथम गुरु गुरु नानक देव का कौन सा प्रकाश उत्सव 2022 में मनाया गया? तो ये था पाँच सौ तिरपनवा। भारत का पहला निजी तौर पर विकसित रॉकेट कौन सा है? तो ये है विक्रम एस। 2 से 5 फरवरी 2023 तक राष्ट्रीय शीतकालीन खेलों की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो ये करेगा उत्तराखंड। सोने की एक समान कीमत लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो आंसर is Kerala. Maura Healey किस देश के इतिहास में पहली लेस्बियन गवर्नर चुनी गई है? तो ये है अमेरिका के। हाल ही में कौन बेली के एस फोर्ड मेडल से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय वैज्ञानिक बने हैं? तो ये हैं डॉक्टर सुभाष बाबू। हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कितनी भाषाओं पर mother tongue survey of India report तैयार की है? तो कितनी भाषाएं हैं? पाँच सौ छिहत्तर। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस कब मनाया जाता है? 9 नवंबर।
भारत का पहला एक्वा पार्क किस राज्य में स्थापित होगा? तो ये होगा अरुणाचल प्रदेश में। हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में श्योक पुल का उद्घाटन किया है? तो ये श्योक पुल कहाँ पर है? लद्दाख में। हाल ही में किस देश में पहली बार हेलोविन त्योहार मनाया गया? तो ये मनाया गया सऊदी अरब में पहली बार। हाल ही में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ द्वारा किसे देश का पहला डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अवार्ड दिया है? तो यह है प्रोफेसर रमेश अरोड़ा को। चर्चा में रहा डोनी पोलो हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। हाल ही में फ्रेंच ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 में किस जोड़ी ने पुरुष डबल्स का खिताब जीता? तो ये है सात्विक शेरावत और चिराग शेट्टी। हाल ही में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर का आयोजन किस शहर में किया? तो ये किया श्रीनगर में। हाल ही में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने किसे प्रतिष्ठित फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वॉर से सम्मानित किया है? तो किनको किया है? एडवर्ड एम कैनेडी को। हाल ही में कौन स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता ने अपने घर से पहली बार बैलेट पेपर से मतदान किया? Answer is Shyam Sharan Negi. किस देश की पुरुष टीम ने एशियाई स्क्वाड टीम चैंपियनशिप 2022 में पहली बार स्वर्ण पदक जीता? तो ये है भारत। प्रतिवर्ष विश्व सुनामी जागरूकता दिवस का आयोजन कब किया गया? ये किया गया 5 नवंबर को। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष कौन है? मोहम्मद तैयब इकराम। किसने पहली बार सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2022 जीती? तो पहली बार मुश्ताक अली ट्रॉफी जीती है मुंबई ने। छब्बीसवां मालाबार युद्ध अभ्यास 2022 किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो ये मालाबार, छब्बीसवां मालाबार अभ्यास हुआ था जापान में। हाल ही में किसे 2022 के लिए एजुथोचन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ए सेतु माधवन। हाल ही में किस देश में दुनिया की सबसे लंबी यात्री ट्रेन का रिकॉर्ड बनाया है? Answer is Switzerland. चर्चा में रहा रीसेट दो उपग्रह किस देश से संबंधित है? तो ये है भारत से संबंधित। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 7 नवंबर को।
प्रतिवर्ष राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है एक जुलाई को। हाल ही में डेयरी और पशुपालन मंत्रालय ने कहाँ पर one health pilot project launch किया है? ये किया है बेंगलुरु में। 28-29 जून 2022 को कहाँ पर जीएसटी परिषद की सैंतालीसवीं बैठक आयोजित की गई? ये की गई थी चंडीगढ़ में। हाल ही में किसे gas authority of India limited का चेयरमैन एवं प्रबंधक नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है संदीप कुमार गुप्ता को। वर्तमान में भारत के न्यायवादी कौन है? के के वेणुगोपाल। हाल ही में महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो औरंगाबाद अब है संभाजी नगर। हाल ही में कौन चारों ग्रैंड स्लैम में 80 मैच जीतने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी बन गए हैं? तो वो हैं नोवाक जोकोविच। 30 जून 2022 को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने P S L V C fifty three से किस देश का D S E O satellite launch किया है? तो वो कौन सा देश है? सिंगापुर। 30 जून 2022 को किसने महाराष्ट्र के 20वें मुख्यमंत्री पद की शपथ शपथ ली है? तो वो है एकनाथ शिंदे। देखिए, प्रतिवर्ष जीएसटी दिवस 1 जुलाई को मनाया जाता है। 1 जुलाई 2022 को विश्व प्रसिद्ध जगन्नाथ यात्रा किस राज्य से शुरू हुई? तो ये उड़ीसा से शुरू हुई थी। सितंबर अक्टूबर 2022 में आयोजित हुए छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी किस राज्य ने करी थी? Answer is Gujarat. Ferdinand Marcos junior ने किस देश के सत्रहवें, ये थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक है, सत्रहवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली? तो ये फिलीपींस के राष्ट्रपति हैं। किस राज्य सरकार ने काशी यात्रा योजना, तो ये एक योजना है काशी यात्रा योजना, तो कर्नाटक सरकार की योजना है। 29 जून से 4 अगस्त 2022 तक आयोजित हुआ दुनिया का सबसे बड़ा नौसैनिक अभ्यास रिमपैक, तो ये रिमपैक एक्सरसाइज है। भारत की तरफ से इसमें कौन सा आईएनएस शामिल हुआ? सो इसमें आईएनएस सतपुड़ा शामिल हुआ था। ये इंपॉर्टेंट है, अगर आप डिफेंस एस्पिरेंट्स हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाल ही में जारी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग में कौन सा राज्य टॉप अचीवर्स में पहले स्थान पर है? तो आंध्र प्रदेश। देखिए, 1 जुलाई 2022 रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने autonomous flying wing technology demonstrator की पहली उड़ान का सफल परीक्षण कहाँ किया था? तो चित्रदुर्ग, कर्नाटक। दुनिया के सबसे बड़े इनोवेशन कैंपस टी हब का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो इसका उद्घाटन हैदराबाद में। हाल ही में किस मंत्रालय ने भारतीय तटरक्षक बल के लिए मासिक भत्तों के वितरण के लिए पे रोल ऑटोमेशन पद्मा का शुभारंभ किया है? तो ये रक्षा मंत्रालय ने किया है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं।
यूएसए का स्वतंत्रता दिवस 4 जुलाई को है। चर्चा में रहा हर्मिट, क्या है? हर्मिट एक स्पाईवेयर। 1 जुलाई 2022 को कहां पर भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना चालू हुई? रामागुंडम, तेलंगाना। जुलाई 2022 में देखिए ये ध्यान रखना है, जुलाई 2022 में कौन इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये जुलाई 2022 की बात है, येर लेपिड। नाइट फ्रैंक द्वारा जारी एशिया प्रशांत स्थिरता सूचकांक 2021 में कौन सा भारतीय शहर शीर्ष पर रहा? तो ये बेंगलुरु। नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर दूर भाला फेंककर राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया था? 89.94। हाल ही में कहां पर 5 वैश्विक फिल्म पर्यटन सम्मेलन GFTC का उद्घाटन किया गया? तो ये पांचवें हैं। तो पांचवें वैश्विक फिल्म पर्यटन सम्मेलन का उद्घाटन किया गया था मुंबई में। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने कैपस्टोन अंतरिक्ष यान लॉन्च किया? तो ये नासा ने किया था, कैपस्टोन नासा। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस का आयोजन कब किया जाता है? जुलाई माह के पहले शनिवार। 4 जुलाई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर डिजिटल भारत 2022 का शुभारंभ किया था? तो ये गांधीनगर से किया था। किस राज्य सरकार ने राज्य की महिलाओं के लिए नारी को नमन योजना, नारी को नमन योजना हिमाचल प्रदेश सरकार की योजना है। 3 जुलाई 2022 को किसने मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता? Sini Shetty. Malaysia open badminton tournament 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? विक्टर एक्सेल्सन। जुलाई 2022 में किसने फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी कि FATF के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया? टी राजाकुमार। हाल ही में किस राज्य में काई चटनी को भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री के लिए प्रयुक्त किया यानी कि GI tag? तो किसका? उड़ीसा। ऑपरेशन नार्कोस का संबंध किससे है? रेलवे सुरक्षा बल यानी कि RPF, railway protection force. अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस 3 जुलाई। हाल ही में भारतीय सेना ने कहां पर सीमा और तटीय सुरक्षा के पहलुओं पर सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन किया? तो सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? जोधपुर में। हाल ही में देश के सबसे कम उम्र के स्पीकर कौन बने हैं? So answer is Rahul Narwekar. जुलाई माह में इंडियन नेवल एयर स्क्वाड्रन 324 को कहां पर कमीशन किया गया था? तो ये कमीशन हुए थे विशाखापत्तनम। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र, जितेंद्र सिंह ने किस संस्थान में प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र तिहान, ये नाम आपने याद रखना है, तिहान का उद्घाटन किया था? तो IIT Hyderabad में। जुलाई 2022 में जारी स्टार्टअप इकोसिस्टम की सहायता पर राज्यों की रैंकिंग 2021 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों की श्रेणी में कौन शामिल है? गुजरात और कर्नाटक। स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर अभियान कितने दिनों के लिए चला था? 75 डेज के लिए। और किस राज्य सरकार ने S M Krishna, N R Narayan Murthy और प्रकाश पादुकोण, इन तीनों को पहले केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार देने की घोषणा की है। तो ये कर्नाटक सरकार ने करी है और ये क्वेश्चन इस प्रकार से भी आ सकता है कि किन किन को केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। हाल ही में केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने परिणाम संबंधी गतिविधियों को सुव्यवस्थित करने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो पोर्टल है परीक्षा संगम। किस देश के क्रिकेट बोर्ड ने देश की पुरुष और महिला क्रिकेटरों को सभी प्रारूपों में समान मैच फीस देने के लिए एग्रीमेंट किया है? तो ये न्यूजीलैंड है और अब शायद भारत में भी ऐसा ही होने वाला है। एनएफएसए के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक 2022 सामान्य श्रेणी के राज्यों में किस राज्य को शीर्ष स्थान मिला है? तो ये है उड़ीसा। चर्चा में रहा अग्रदूत भारत में प्रकाशित होने वाला किस भाषा का अखबार है? तो ये असमिया भाषा का अखबार है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ हुआ था? Answer is Lisbon. जानी मानी शख्सियत तरुण सागर किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो देखिए अब इनका देहांत हो चुका है, तो ये संबंधित थे फिल्म निर्देशन से, यानी कि फिल्म निर्देशक ये थे। और दक्षिणी सूडान में यूएन मिशन का नया सैन्य कमांडर कौन है? मोहन सुब्रमण्यम। हाल ही में किसने स्टार्टअप स्कूल इंडिया, तो ये जो स्टार्टअप स्कूल इंडिया है ये पहल किसकी है? गूगल की है। वरोवा माइट क्या है? वरोवा माइट एक परजीवी है। भारतीय महिला मुक्केबाज अल्फिया पठान और गीतिका ने कजाकिस्तान के नूर सुल्तान में एलोर्डा बॉक्सिंग कप 2022 में कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने जीता है स्वर्ण पदक। चर्चा में रही मानगढ़ पहाड़ी किस राज्य में है? तो ये है राजस्थान में। हरियाली महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? ये हुआ था दिल्ली में। शिंजो आबे नाम बहुत बार सुना है, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे? जापान। ये आपको शायद पता है कि इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल था क्वाड को रिवाइव करवाने में। हाल ही में वर्ष 2022-2023 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के अध्यक्ष पद के लिए किसे नामित किया गया है? आर दिनेश को। हाल ही में खबरों में रहा डेरेचो क्या है? तो ये एक तूफान का नाम है। जुलाई 2022 में किस राज्य में खारची महोत्सव मनाया गया? तो खारची महोत्सव त्रिपुरा में मनाया गया था। प्रतिवर्ष विशाल किस्वाहिली भाषा दिवस, विशाल किस्वाहिली भाषा दिवस कब मनाया जाता है? 7 जुलाई। हाल ही में आईएमएफ के पूर्व मुख्य अर्थशास्त्रियों की दीवार पर प्रदर्शित होने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो गीता गोपीनाथ। अक्सर चर्चा में रहने वाला न्यायमूर्ति रोहिणी आयोग, तो ये आयोग का नाम है, इसका संबंध किससे है? इसका संबंध है ओबीसी से।
प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 11 जुलाई को। हाल ही में किसे उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? आर के गुप्ता। जुलाई 2022 में किसने विंबलडन 2022 में महिला सिंगल्स का खिताब जीता? एलिना रिबाकिना। किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने आर्यभट्ट एक नामक एनालॉग चिपसेट का एक प्रोटोटाइप विकसित किया? तो ये विकसित किया था आईआईएससी बेंगलोर ने। चर्चा में रहा संकल्प भूमि बरगद वृक्ष। देखिए, संकल्प भूमि बरगद वृक्ष परिषद कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है वडोदरा, गुजरात में। किसने मिसेज यूनिवर्स डिवाइन 2022 का खिताब जीता? पल्लवी सिंह। हाल ही में किसने स्वनिधि महोत्सव का शुभारंभ किया? हरदीप सिंह पुरी। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस का आयोजन कब किया जाता है? 10 जुलाई को। चीन और किस देश के बीच सी गॉर्जियन, ये सी यहाँ पर समुद्र है, एस ई ए गार्जियन दो अभ्यास हुआ था, तो ये हुआ था पाकिस्तान और चीन के बीच। किस मंत्रालय द्वारा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय प्रशिक्षु मेले का आयोजन किया गया? प्रधानमंत्री राष्ट्रीय प्रशिक्षु मेले का आयोजन कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा किया गया था। अर्जुन बबूता, इनका संबंध किस खेल से है? तो ये है शूटिंग से संबंधित। International fund for agricultural development I F A D का नया अध्यक्ष कौन है? अल्वारो लारियो। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में निर्माण श्रमिकों के लिए मिशन कुशल कर्मी शुरुआत, इसकी शुरुआत हुई है? तो ये नई दिल्ली में मिशन कुशल कर्मी की शुरुआत हुई है। प्रतिवर्ष विश्व मलाला दिवस कब मनाया जाता है? आंसर is 12 जुलाई। प्रख्यात पुरातत्वविद और इतिहासकार डॉक्टर इनामुल हक का संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध है बांग्लादेश से। हाल ही में इनका निधन हुआ था। हाल ही में जापान ने किसे order of the rising sun award से सम्मानित किया है? तो order of the rising sun award Narayan Kumar को दिया गया है। सिंगलीला नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? पश्चिम बंगाल। भगवानी देवी डोगर ने विश्व मास्टर्स एथलेटिक्स चैंपियनशिप में 100 मीटर स्प्रिंट में कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने जीता है स्वर्ण पदक। विश्व शांति फॉर्म 2022 का आयोजन निम्न में से किस देश में हुआ? चीन। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के लिए भारतीय महिला क्रिकेट टीम का कप्तान किसे बनाया गया था? Answer is Harmanpreet Kaur. नई शिक्षा नीति 2022 लागू करने वाला देश का पहला राज्य है उत्तराखंड। अब देखिए, केंद्रीय कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल ने कहां पर राष्ट्रीय फैशन प्रौद्योगिकी संस्थान का उद्घाटन किया? तो ये हुआ था पंचकूला में।
किस टेलीस्कोप ने ब्रह्मांड की पहली रंगीन छवि जारी की थी? तो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। हाल ही में कौन सा देश नाटो के तकनीकी सहयोग कार्यक्रम में शामिल हुआ था? यूक्रेन। जुलाई 2022 में एशियाई अंडर 20 कुश्ती प्रतियोगिता में भारत ने कितने पदक जीते? तो भारत ने जीते 22 पदक। कहाँ पर पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इन डिफेंस संगोष्ठी और प्रदर्शनी का उद्घाटन किया गया? तो ये हुआ था नई दिल्ली में। चर्चा में रहा supreme order of the chrysanthemum किस देश का सर्वोच्च सम्मान है? तो ये है जापान का। किस राज्य सरकार ने अर्न विद लर्न योजना शुरू की? ये शुरू की है त्रिपुरा ने। टाइम पत्रिका ने वर्ष 2022 में विश्व के सबसे सर्वश्रेष्ठ स्थानों की सूची में किन दो भारतीय शहरों को शामिल किया? अहमदाबाद और केरल। ये शहरों ये शहरों के बजाय यहाँ पर है स्थानों में। तो किन दो स्थानों को? तो अहमदाबाद और केरल। भारत का पहला quadrivalent human papilloma virus vaccine किसके द्वारा विकसित किया गया? Serum institute of India. वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2022 में भारत को कौन से स्थान पर रखा गया? एक सौ पैंतीसवें। The McMahon line century of discord के लेखक कौन है? जे जे सिंह। बाईसवां भारत रंग महोत्सव किसके द्वारा आयोजित करवाया गया? राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय, नई दिल्ली। भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल हवाई अड्डा कौन सा होगा? आंसर is Leh हवाई अड्डा। प्रतिवर्ष विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह जुलाई। हाल ही में उपभोक्ता अधिकारों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए कौन सा शुभंकर लॉन्च किया है? तो ये है जागृति। राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क 2022 रैंकिंग में ओवरऑल श्रेणी में कौन शीर्ष पर है? तो आईआईटी मद्रास। नॉलेज पोर्टल, इसकी शुरुआत, इसको लॉन्च किसने किया है? खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने। टाइम आउट 2022 इंडेक्स के अनुसार कौन सा शहर दुनिया का सर्वश्रेष्ठ शहर है? Answer is Edinburgh. Padmashri विजेता अवध कौशल का संबंध किससे है? तो ये है एक सामाजिक कार्यकर्ता। यूरो को मुद्रा के रूप में अपनाने वाला बीसवां देश कौन सा है? Answer is Croatia. किस देश ने A G M one eight three A R R W hypersonic missile का सफल परीक्षण किया है? Answer is America. प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस कब मनाया जाता है? अठारह जुलाई। शंघाई सहयोग संगठन की पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी किस शहर को घोषित किया जाएगा? Answer is Varanasi. Travel plus leisure magazine द्वारा जारी विश्व के टॉप दस बेस्ट शहरों की सूची में भारत के कितने शहर शामिल हैं? तो आंसर is दो।
कौन सा राज्य अपनी खुद की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला देश का पहला और इकलौता राज्य बन गया है? Answer is Kerala. हाल ही में किसने अनमेंशनिंग फीचर लॉन्च किया है? ट्विटर। चर्चा में रहा दूनागिरी क्या है? तो दूनागिरी एक युद्धपोत है। नई दिल्ली सहभागिता योजना किसने शुरू की? विनय कुमार सक्सेना। आज़ादी की रेलगाड़ी और स्टेशन का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? नई दिल्ली। 18 जुलाई 2022 को भूपेंद्र सिंह भूपेंद्र सिंह का निधन हुआ। वे थे वो एक पार्श्व गायक। किस राज्य ने मुख्यमंत्री संस्थागत वृक्षारोपण कार्यक्रम का शुभारंभ किया? Answer is Assam. अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस कब मनाया जाता है? आंसर is बीस जुलाई। किस राज्य द्वारा मुख्यमंत्री उदीयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना का शुभारंभ किया जाएगा? तो ये है उत्तराखंड। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित देश के पहले डिजिटल लोक अदालत का शुभारंभ कहाँ किया गया? Answer is Jaipur. INS Sindhu Dhwaj, ये है एक पनडुब्बी। कौन सा राज्य वाहन ट्रैकिंग शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? Answer is Himachal Pradesh. हाल ही में किन राज्यों ने सीमा विवाद को हल करने के लिए नमसाई घोषणा पर हस्ताक्षर किए हैं? तो असम और अरुणाचल प्रदेश। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2028 कहाँ आयोजित होंगे? Los Angeles. हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? लेटेस्ट हैविट। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय चंद्रमा दिवस का आयोजन कब किया जाता है? 20 जुलाई। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में प्रमुख राज्यों की श्रेणी में किसने शीर्ष स्थान हासिल किया? Answer is Karnataka. किसकी अध्यक्षता में न्यूनतम समर्थन मूल्य को प्रभावित बनाने के लिए समिति का गठन किया गया है? सो एमएसपी के लिए कौन सी समिति है? और उनके अध्यक्ष हैं संजय अग्रवाल। आईआईएसएफ निशानेबाजी विश्व कप 2022 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? Answer is Bharat. Bharat और किस देश में कोनो राष्ट्रीय उद्यान में चीता लाने के लिए एक समझौता हुआ था? Answer is Namibia. Henley passport सूचकांक 2022 Q3 में भारत को कौन सा स्थान दिया गया? Answer is eighty seventh. Beyond the misty veil temple tales of Uttarakhand के लेखक कौन है? Answer is Aradhana Johari. प्रतिवर्ष विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया जाता है? आंसर is 22 जुलाई। अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में किसे बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया? अजय देवगन और सूर्या। हाल ही में किस बैंक ने व्हाट्सएप बैंकिंग सेवा शुरू की है?
Answer is SBI. प्रथम Khelo India facing women's league कहाँ आयोजित की गई? तो ये हुई थी नई दिल्ली में। कौन सा बंदरगाह भारत का शत प्रतिशत लैंडलॉर्ड मॉडल वाला पहला बंदरगाह बन गया है? आंसर is Jawaharlal Nehru बंदरगाह। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ का कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया गया? सैफ अहमद। तेईस चौबीस जुलाई 2022 को स्वर सम्राट फेस्टिवल का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया था? Answer is tenth. Bharat प्रतिवर्ष राष्ट्रीय ध्वज दिवस कब मनाता है? 22 जुलाई। प्रतिवर्ष आयकर दिवस कब मनाया जाता है? आंसर is 24 जुलाई। चर्चा में रहा सकुराजिमा ज्वालामुखी किस देश से संबंधित है? Answer is Japan. हाल ही में किस राज्य ने ब्लॉक भवन वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? Answer is Assam. हाल ही में भारत में अपनी तरह के पहले ब्रेन हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन कहाँ किया गया? Answer is Bengaluru. भारतीय अंटार्कटिक विधेयक 2022 किसके द्वारा पेश किया गया? जितेंद्र सिंह। हाल ही में किसे जेसी डैनियल अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? KP Kumaran. Amrit mobile app ये किसने लॉन्च किया? नीति आयोग। जुलाई 2022 में शुरू की गई रैंप योजना किसके द्वारा समर्थित है? ये समर्थित है विश्व बैंक के द्वारा। हाल ही में केंद्र सरकार ने भारतीय ध्वज संहिता में संशोधन किया है। यह यह संहिता किस वर्ष की है? तो ये है 2002। जुलाई 2022 में किस देश के द्वारा साउथ सुपरस्टार कमल हासन को प्रतिष्ठित गोल्डन वीजा दिया गया है? तो ये है यूएई। कारगिल विजय दिवस 26 जुलाई को मनाया जाता है। किस राज्य सरकार ने फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट लागू करने का निर्णय लिया? तो ये family doctor project Andhra Pradesh का प्रोजेक्ट है। उनहत्तरवें पुरुष सीनियर नेशनल कबड्डी चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता? भारतीय रेलवे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस राज्य में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के मुख्यालय भवन की आधारशिला रखी? गुजरात। किस भारतीय नागरिक को विश्व बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया है? Answer is Indermit Gill. भारतीय विरासत संस्थान कहाँ स्थापित किया जाएगा? Noida. So answer is Noida. छत्तीसवीं अखिल भारतीय डाक भारोत्तोलन और पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता कहाँ शुरू हुई? तो ये हुई थी जयपुर में। तीन चार सितंबर 2022 को जम्मू फिल्म महोत्सव का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? तो ये था दूसरा। हाल ही में किस संस्थान ने निर्माण कार्यक्रम, तो ये जो प्रोजेक्ट है इनका उसका नाम है निर्माण, तो निर्माण किसके द्वारा शुरू किया गया? ये है आईआईटी कानपुर।
प्रतिवर्ष विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? आंसर is 28 जुलाई। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? गुजरात। 26 जुलाई 2022 को पद्मश्री डॉक्टर सुबोधन बंदोपाध्याय का निधन हो गया। वे थे तो वो एक डॉक्टर थे। आईसीसी महिला विश्व कप 2025 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? Answer is Bharat. चर्चा में रहे अत्याधुनिक स्वदेशी बख्तरबंद वाहन quick reaction fighting vehicle medium का निर्माण किसने किया? टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड। हाल ही में किस राज्य के पुलिस आयुक्त कार्यालय में स्मार्ट ई बीट सिस्टम का शुभारंभ किया? Answer is Haryana. Birmingham Commonwealth game 2022 में भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन थे? Answer is PV Sindhu. किस देश ने वर्ष 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ने का फैसला किया है? आंसर is रूस। हाल ही में किसे ये किसने हाल ही में किसने प्रतिष्ठित दूसरा वार्षिक IUCN WCPA international ranger award 2022 जीता है? Answer is Orang national park. प्रतिवर्ष विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस का आयोजन कब किया जाता है? आंसर जुलाई। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? Answer is America. हाल ही में जारी कोटक कोटक प्राइवेट बैंकिंग हुरुन के अनुसार वर्ष 2022 2021 में भारत की सबसे धनवान महिला कौन है? Roshni Nadar Malhotra. FIFA under seventeen महिला विश्व कप 2022 कहाँ आयोजित किया गया? Answer is Bharat. 28 जुलाई 2022 को किस राज्य में हरेली पर्व मनाया गया? Answer is Chhattisgarh. किस राज्य ने मुख्यमंत्री सारथी योजना की शुरुआत करने की घोषणा की है? Answer is Jharkhand. किस देश ने दुनिया का पहला तंबाकू निरोधी बिल पेश किया? Answer is New Zealand. 28 जुलाई 2022 को भारतीय नौसेना को किस स्वदेशी विमान वाहक की डिलीवरी मिली है? Answer is Vikrant. अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस ये मनाया जाता है 29 जुलाई को। विंस्टन चर्चिल लीडरशिप अवार्ड ये मिला है वोलोडिमिर जेलेंस्की को। राज्य सरकार, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू की है? तो ये योजना है तमिलनाडु की। पहले अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज को कहाँ पर लॉन्च किया गया है? तो भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज को कहाँ पर लॉन्च किया गया है? ये लॉन्च हुआ है गांधीनगर में। कौन सी राज्य सरकार जनजातीय क्षेत्रों में हर घर ऊर्जा उत्सव आयोजित कर रही है? Answer is Maharashtra. कौन सा राज्य सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? Answer is गुजरात। जुलाई 2022 में किस राज्य में बोनालू महोत्सव मनाया गया? ये है तेलंगाना में। हाल ही में इंग्लैंड के लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम भारत के किस क्रिकेटर के नाम पर रखा गया है? तो ये है सुनील गावस्कर। 15 अगस्त 2022 को किस भारतीय युद्धपोत द्वारा ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में तिरंगा फहराया गया? तो ये फहराया गया था आईएनएस तरकस के द्वारा। प्रतिवर्ष विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस का आयोजन कब किया जाता है? आंसर is seventeen June. हाल ही में किस देश ने वर्ष 2028 में अंतरिक्ष में एक सौर ऊर्जा संयंत्र शुरू करने की योजना प्रस्तुत की है? ये की है चीन ने। औद्योगिक डीकार्बनाइजेशन समिट 2022 का उद्घाटन कहाँ किया गया? Answer is New Delhi. 15 June 2022 को जारी वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो भारत रहा था 135वें स्थान पर। हाल ही में किसे भारतीय प्रेस परिषद के अध्यक्ष पद के लिए चुना गया है? तो किसको चुना गया है? रंजना प्रकाश देसाई को। कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण ने किस देश में आम उत्सव का आयोजन किया? तो ये किया था बहरीन में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने इन्नम अजुथम योजना शुरू की? ये शुरू की है तमिलनाडु ने। प्रतिवर्ष विश्व सिकल सेल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 19 जून को। हाल ही में हमजा अब्दी बने किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं? ये किए गए हैं सोमालिया के। भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व कहाँ स्थापित किया जाएगा? ये स्थापित किया जाएगा लद्दाख में। भारतीय संविधान अनकही कहानी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं राम बहादुर राय। अक्सर टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग के संदर्भ में चर्चा में रहने वाली ग्रे लिस्ट का संबंध किससे है? तो ये है F A T F, financial action task force. हाल ही में किस राज्य में देश की पहली बालिका पंचायत की शुरुआत की गई है? तो ये की गई है गुजरात में। हाल ही में किसने डिजिटल न्यूज़ रिपोर्ट 2022 जारी की है? Answer is Reuters Institute. विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 20 जून को। हाल ही में जारी नवीकरणीय वैश्विक स्थिति रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत वर्ष 2021 में अक्षय ऊर्जा प्रतिष्ठानों में कौन से स्थान पर है? तो भारत है इसमें तीसरे स्थान पर। हाल ही में किस देश ने फूजियान विमानवाहक पोत लॉन्च किया है? तो फूजियान लॉन्च किया है चाइना ने। हाल ही में किस देश में महिला शांति और सुरक्षा सेमिनार का आयोजन किया गया? यह किया गया मंगोलिया में।
इस राज्य में स्थित नोंगखिलेम वन्य जीव अभ्यारण्य के पास बैम्बू ड्वेलिंग बैट की एक नई प्रजाति की खोज की गई है। तो ये खोज हुई है मेघालय में। हाल ही में किसे वर्ष 2022 के लिए विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा घोषित किया गया है? तो ये है हमद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम क्या है? तो इसकी थीम है मानवता के लिए योग। प्रतिवर्ष विश्व संगीत दिवस का आयोजन कब किया जाता है? ये किया जाता है 21 जून को। जून 2022 में किस देश में जून टेंथ मनाया गया? तो ये मनाया गया अमेरिका में। हाल ही में खबरों में रहा ऑपरेशन संकल्प किस सशस्त्र बल से संबंधित है? ये संबंधित है भारतीय नौसेना से। योग के विकास और संवर्धन में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार 2021 किस राष्ट्रीय संगठन को दिया गया? ये दिया गया द डिवाइन लाइफ सोसाइटी को। जून 2022 में कौन अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल इतिहास में संयुक्त पांचवें सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं? तो ये हैं सुनील छेत्री। हाल ही में किस देश के तट पर दुनिया का सबसे बड़ा पौधा खोजा गया? तो ये मिला है ऑस्ट्रेलिया में। किस राज्य में मुख्यमंत्री मातृ शक्ति और पोषण सुधा योजना शुरू की गई? Answer is Gujarat. प्रतिवर्ष विश्व वर्षा वन दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 22 जून को। आईआरसीटीसी द्वारा देश की पहली भारत गौरव टूरिस्ट ट्रेन कहाँ से शुरू की गई? ये शुरू की गई है नई दिल्ली से। किस देश की महिला कुश्ती टीम ने अंडर 17 एशिया चैंपियनशिप 2022 का खिताब जीता? ये जीता है भारत ने। हाल ही में किस राज्य में पहली बार एक दुर्लभ ड्रैगन फ्लाई बर्मा गोम्फस चोकोलेंसिस को देखा गया? तो इसको देखा गया है केरल में। निपुण परियोजना किससे संबंधित है? ये संबंधित है कौशल प्रशिक्षण से। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 23 जून को। चौदहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? ये की गई थी शी जिनपिंग के द्वारा। 21 जून 2022 को किस देश ने अपना पहला घरेलू अंतरिक्ष रॉकेट नूरी का सफल प्रक्षेपण किया? ये किया था दक्षिण कोरिया ने। इसे federation of international cricket association की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त किया गया, Lisa Sthalekar. So here is the answer. छब्बीसवीं सिंधु दर्शन यात्रा का आयोजन कहाँ किया गया? तो सिंधु यात्रा का आयोजन किया गया लेह में। हाल ही में जारी वैश्विक लिवेबिलिटी सूचकांक 2022 के अनुसार दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर कौन सा है? तो ये है वियना, ऑस्ट्रिया। 23 जून 2022 को भारत के संचार उपग्रह जी सेट टू फोर का सफल प्रक्षेपण कहाँ से किया गया? तो ये किया गया था कोरू फ्रेंच गुयाना से।
कौन सा एयरपोर्ट अक्षय ऊर्जा से जरूरतें पूरी करने वाला देश का पहला हवाई अड्डा बन गया है? तो ये है साथियों इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। हाल ही में विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की मछली किस देश में पाई गई है? ये पाई गई है कंबोडिया में। संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 23 जून को। चर्चा में रहे मुख्यमंत्री, ये चर्चा में रही मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना, बाल गोपाल योजना का संबंध किस राज्य से है? ये है राजस्थान से। राष्ट्रीय जांच एजेंसी का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? Answer is Dinkar Gupta. 2023 में जी ट्वेंटी की बैठक भारत के किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में आयोजित की जाएगी? तो ये हो गई जम्मू कश्मीर में। कांतार ब्रांड्स 2022 रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे मूल्यवान वैश्विक ब्रांड कौन सा है? तो ये है TCS। Vertical launch short range surface to air missile V R S R S A M का सफल परीक्षण कहाँ किया गया? तो ये किया गया चांदीपुर में। हाल ही में वैज्ञानिकों ने कहाँ पर दुनिया के सबसे बड़े जीवाणु की खोज की है? दुनिया के सबसे बड़े जीवाणु, तो ये की है कैरेबियन द्वीप समूह पर। चर्चा में रहा फ्लोर टेस्ट किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है विधानमंडल में बहुमत परीक्षण से। अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 25 जून को। रणजी ट्रॉफी 2021-22 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता मध्य प्रदेश ने। बेदती वर्धा नदी जोड़ने की परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है कर्नाटक में। पद्मा ब्रिज किस देश में स्थित है जिसका उद्घाटन जून 2022 में किया गया? तो ये स्थित है बांग्लादेश में। किसे नीति आयोग का मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ नियुक्त किया गया है? परमेश्वर अय्यर। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में किस राज्य को प्रथम पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है उड़ीसा को। हाल ही में कहां पर बाजरा पर राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो ये हुआ नई दिल्ली में। हाल ही में किसने निर्यात पोर्टल का शुभारंभ किया? ये किया श्री नरेंद्र मोदी जी ने। हाल ही में किस भारतीय को गोल्डन अचीवमेंट पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो ये किया गया है विजय अमृतराज को। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय एमएसएमई दिवस का आयोजन कब किया जाता है? ये किया जाता है 27 जून को। मीनार पक्षी गांव किस राज्य में स्थित है जिसे आर्द्र भूमि, जिसे नई आर्द्र भूमि के रूप में अधिसूचित किया गया है? तो ये स्थित है राजस्थान में। मेडिसेप चिकित्सा बीमा योजना, मेडिसेप चिकित्सा बीमा योजना किस राज्य से संबंधित है? तो यह है केरल से। भारतीय ओलंपिक संघ का कार्यवाहक अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है अनिल खन्ना को।
किस राज्य में बैकवाटर में भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पावर परियोजना शुरू की गई? ये शुरू की गई है केरल में। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने ऑस्ट्रेलिया की धरती से मिनी हबल टेलीस्कोप लॉन्च किया? तो ये किया है नासा ने। जी सेवन के अड़तालीसवें शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? ये हुआ जर्मनी में। हाल ही में किस राज्य में साओ जुआओ उत्सव मनाया गया? ये मनाया गया गोवा में। भारत ने किस देश के साथ राष्ट्रमंडल राष्ट्रमंडल राजनयिक अकादमी कार्यक्रम की घोषणा की? Answer is Britain. राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 29 जून को। मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब किसने जीता? ये जीता खुशी पटेल ने। कामाख्या मंदिर किस राज्य में स्थित है? ये स्थित है असम में। हाल ही में किस देश ने जुलजानाहा नाम से एक ठोस ईंधन वाला रॉकेट लॉन्च किया? ये किया है ईरान ने। रोहिलखंड जहां यूरेनियम के विशाल भंडार मिले हैं, किस राज्य में स्थित है? ये स्थित है राजस्थान में। जून 2022 में किसे अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ यानी कि IWF का नया अध्यक्ष चुना गया? मोहम्मद जलूल। हाल ही में किस वैश्विक संगठन ने 600 बिलियन अमेरिकी डॉलर की वैश्विक बुनियादी ढांचा कार्यक्रम की घोषणा की है? तो ये है जी सेवन। जून 2022 में किन दो देशों को राष्ट्रमंडल देशों के समूह में शामिल किया गया? आंसर is Gabon और टोगो। अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस कब मनाया जाता है? आंसर is 30 जून। चर्चा में रही इस्कंदर एम मिसाइल सिस्टम किस देश से संबंधित है? यह है रूस से। हाल ही में किस राज्य सरकार ने सिंगल यूज प्लास्टिक बायबैक योजना शुरू की है? ये शुरू की है हिमाचल प्रदेश ने। जून 2022 में कौन रिलायंस जियो के नए चेयरमैन बने? तो ये हैं आकाश अंबानी। 29 जून 2022 को किस high speed expendable aerial target यानी कि HEAT का सफल उड़ान परीक्षण किया गया? उसका नाम है अभ्यास। ई लर्निंग पोर्टल डाक कर्मयोगी का संबंध किससे है? डाक सेवा से। हाल ही में कौन सी भारत की पहली स्वदेशी mRNA vaccine को आपातकालीन उपयोग की मंजूरी मिली है? आंसर is जैमकोवैक 19। हाल ही में किसे डॉक्टर सी नारायण रेड्डी राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया है डॉक्टर प्रतिभा रे को। भारत और किस देश के बीच अल नजाह फोर संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ? तो ये हुआ है भारत और ओमान के बीच। हाल ही में किस राज्य में मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा शुरू की गई? ये शुरू की गई है छत्तीसगढ़ में।
वित्त वर्ष 2021 और 22 के दौरान भारत में किस देश ने सर्वाधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश किया है? यह किया है सिंगापुर ने। हाल ही में किस राज्य में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की आधारशिला रखी गई? ये रखी गई है झारखंड में। हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस देश से दो M H sixty Romeo multipurpose helicopter प्राप्त किए हैं? ये प्राप्त किए हैं अमेरिका से। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में मीराबाई चानू ने इस भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। ये जीता है 49 किलोग्राम। प्रतिवर्ष भारत में मुस्लिम महिला अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है एक अगस्त को। हाल ही में किस राज्य में मिंजर मेला का आयोजन हुआ? ये हुआ है हिमाचल प्रदेश में। अगस्त 2022 में भारत और किस देश के बीच एक्स विनबैक्स 2022 सैनिक अभ्यास आयोजित हुआ? ये हुआ है भारत और वियतनाम के बीच। महिला यूरोपीय चैंपियनशिप फुटबॉल प्रतियोगिता 2022 का खिताब किसने जीता? ये जीता है इंग्लैंड ने। चर्चा में रही the light विकैरी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं मिशेल ओबामा। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में चिंता सेउली ने वेटलिफ्टिंग के किस भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता? ये जीता है तिहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में। हाल ही में द्रास में point five one four zero Kargil sector का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो अब नया नाम है गन हिल। ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? यह है साथियों केरल। पिच ब्लैक 2022 युद्ध अभ्यास किस देश में आयोजित हुआ? ये हुआ ऑस्ट्रेलिया में। एक अगस्त 2022 को किस राज्य में अदीमपुरम महोत्सव मनाया गया? ये मनाया गया है तमिलनाडु में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का शुभारंभ किया है? ये किया है कर्नाटक ने। हाल ही में चर्चा में रही मनीषा रोपेटा किस देश से संबंधित हैं? ये हैं पाकिस्तान से। हाल ही में किस राज्य ने छात्रों को डिजिटल जाति प्रमाण पत्र जारी करने के लिए मिशन भूमिपुत्र लॉन्च किया है? तो ये किया है असम ने। भारतीय मिक्स्ड बैडमिंटन टीम ने बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में कौन सा मेडल जीता? तो ये है रजत पदक। हाल ही में किस राज्य सरकार ने चिराग योजना शुरू की है? ये शुरू की है हरियाणा ने। हाल ही में जारी वर्ष 2022 के लिए फॉर्च्यून ग्लोबल 500 की सूची में कौन सी कंपनी शीर्ष पर है? तो ये है वॉलमार्ट। अक्टूबर 2022 में भारत और किस देश के बीच एक मेगा सैन्य युद्ध अभ्यास आयोजित किया गया? तो अक्टूबर 2022 में इसके साथ अमेरिका के साथ। हाल ही में चर्चा में रहा पहला सर्व महिला स्वतंत्र समुद्री टोही और निगरानी मिशन की कप्तान कौन थी? तो इनकी कप्तान थी, इसकी, इसकी कप्तान थी आंचल शर्मा। किस राज्य में ऑपरेशन मुक्ति अभियान चलाया गया? तो ये चलाया गया था उत्तराखंड में। लंगत सिंह कॉलेज खगोलीय वेधशाला कहाँ पर है?
लंगत सिंह कॉलेज खगोलीय वेधशाला, ये है बिहार में। तेजस्विनी शंकर ने राष्ट्रमंडल खेलों 2022 की एथलेटिक्स स्पर्धा में पुरुषों की ऊंची कूद में कौन सा मेडल जीता? तो इन्होंने जीता है कांस्य पदक। अगस्त 2022 में डीआरडीओ ने laser guided anti tank guided missile यानी कि एटीजीएम का परीक्षण किस युद्धक टैंक से किया? तो ये था अर्जुन। किस देश में दुनिया की पहली वर्टिकल सिटी the line बनाई जा रही है? ये बनाई जा रही है सऊदी अरब में। किस देश ने चंद्रमा के लिए अपना पहला अंतरिक्ष यान दानोरी लॉन्च किया है? ये क्या है दक्षिण कोरिया ने। किस राज्य में राज्य पुलिस की एकीकृत कमान और नियंत्रण केंद्र का उद्घाटन किया गया, जो देश में अपनी तरह का पहला ऐसा केंद्र है? ये है साथियों तेलंगाना। किस राज्य में स्थित ओमकारेश्वर बांध पर दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट बन रहा है? तो ये है मध्य प्रदेश में। कौन विश्व अंडर ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में दो मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं? ये हैं रूपल चौधरी। बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारतीय पैरालिफ्टर सुधीर ने कौन सा पदक जीता? इन्होंने जीता है स्वर्ण पदक। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है सात अगस्त को। हाल ही में किसने पाँच दिवसीय उपग्रह संचार अभ्यास स्काईलाइट आयोजित किया? ये किया था भारतीय सेना ने। किस टाइगर रिजर्व में मोदी सर्किट विकसित किया जा रहा है? ये किया जा रहा है कार, कार्बेट टाइगर रिजर्व में। बढ़े चलो अभियान किस मंत्रालय द्वारा आयोजित करवाया गया? ये करवाया गया संस्कृति मंत्रालय द्वारा। हाल ही में किसने ऑपरेशन यात्री सुरक्षा का शुभारंभ किया? ये किया है रेलवे सुरक्षा बल ने। कॉमनवेल्थ गेम 2022 में निकहत जरीन ने बॉक्सिंग में महिलाओं के किस भार वर्ग में गोल्ड मेडल जीता? ये जीता है 48 से 50 किलोग्राम भार वर्ग में। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है सात अगस्त को। अगस्त 2022 में किसे वैज्ञानिक व औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी कि सी एस I R की पहली महिला महानिदेशक नियुक्त किया गया? ये हैं Nallathambi Kalaiselvi. Under twenty SAFF football championship 2022 का खिताब किसने जीता? ये जीता है भारत ने। तिब्बती गुरु दलाई लामा को किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान डीपाल आर एन जिम डस्टन से सम्मानित किया गया? इनको सम्मानित किया गया लद्दाख में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रदेश के सभी जिलों में एक एक संस्कृत ग्राम विकसित करने की घोषणा की है? ये की है उत्तराखंड ने। मिस इंडिया यूएसए 2022 का खिताब किसने जीता? ये जीता है आर्या वालवेकर ने।
हाल ही में भारत के पहले हिमालयन मसाला उद्यान का उद्घाटन कहाँ किया गया? ये किया गया रानीखेत में। हाल ही में किस देश में दुनिया का पहला कृत्रिम भ्रूण विकसित किया गया? ये किया गया था इजराइल में। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा? भारत रहा चौथे स्थान पर। प्रतिवर्ष विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 9 अगस्त को। ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया के सहयोग से हिम ड्रोन एथान कार्यक्रम का आयोजन किया गया इसके द्वारा भारतीय सेना। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय शतरंज संघ का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? विश्वनाथन आनंद। भारत और किस देश के बीच संयुक्त विशेष बल अभ्यास एक्स वज्र प्रहार 2022 आयोजित हुआ? तो ये है देश अमेरिका। हाल ही में किस राज्य सरकार ने गन्ने की उपज बढ़ाने के लिए पंचामृत योजना शुरू की? ये शुरू की उत्तर प्रदेश ने। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में परवाज अभिनव मार्केट लिंकेज योजना शुरू की गई? ये शुरू की गई है जम्मू कश्मीर में। डिफेंस एक्सपो 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? ये किया गया गांधीनगर में। हाल ही में कौन भारत के पचहत्तरवें ग्रांड मास्टर बने हैं? ये हैं वी प्रणव। प्रतिवर्ष विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 10 अगस्त को। किस देश ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस से जुड़े स्थल पादांग को पचहत्तरवें महाराष्ट्रीय स्थल घोषित किया है? तो पचहत्तरवां महाराष्ट्रीय स्थल घोषित किया है, तो ये किया है सिंगापुर ने। चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड 2022 में ओपन श्रेणी में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? तो ये है उज्बेकिस्तान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दूसरी पीढ़ी के इथेनॉल संयंत्र का लोकार्पण कहाँ किया गया? तो ये है पानीपत, हरियाणा में। किस देश की टेनिस खिलाड़ी सेरेना विलियम्स ने संन्यास की घोषणा की है? तो ये है अमेरिका से। हाल ही में कर्नाटक सरकार ने किसे कर्नाटक रत्न अवार्ड से सम्मानित किया है? तो ये है पुनीत राजकुमार। वर्ष 2021-22 के लिए AIFF का सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉलर किसे चुना गया? तो ये है सुनील छेत्री। प्रतिवर्ष विश्व शेर दिवस का आयोजन कब किया जाता है? ये किया जाता है 10 अगस्त को। पशुधन को त्वचा रोग से बचाने के लिए कौन सी स्वदेशी वैक्सीन लॉन्च की गई? आंसर is lumpy प्रोवैक। हाल ही में रूसी रॉकेट सोयूज ने किस देश के उपग्रह खयाम का प्रक्षेपण किया? तो ये किया।
तो ये था, ये भाई दिल्ली गलत है ये, तो ये था रॉकेट, ईरानी रॉकेट। तो रूसी रॉकेट सोयूज ने ईरान देश के उपग्रह खयाम का प्रक्षेपण किया, तो इसका आंसर है ईरान। हाल ही में किस राज्य सरकार ने नेथन्ना बीमा योजना लॉन्च की? तो ये योजना है तेलंगाना की। तो ये थोड़ी सी यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है। नेशनल स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग प्रतियोगिता 2022 का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो ये किया गया था उत्तराखंड में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना लागू करने का निर्णय लिया है? तो ये है मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना मध्य प्रदेश। प्रतिवर्ष विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 14 अगस्त को। किस नदी पर दुनिया के सबसे ऊंचे पुल के गोल्डन जॉइंट का उद्घाटन किया गया था? ये किया गया था चिनाब। हाल ही में चर्चा में रहा लेंगिया हिनिया क्या है? तो ये एक वायरस है। हाल ही में कौन सा देश सैनिटरी प्रोडक्ट्स को फ्री करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो ये देश है स्कॉटलैंड। हाल ही में किस देश की वस्तुकार Marina Tabassum Lisbon Triennale lifetime achievement award जीतने वाली पहली दक्षिण एशियाई महिला बन गई है? तो ये है बांग्लादेश से। हाल ही में किस राज्य में एक विधायक एक पेंशन योजना लागू की गई? तो ये लागू की गई पंजाब में। भवानी देवी ने कॉमनवेल्थ फेंसिंग चैंपियनशिप 2022 में सीनियर महिला सबरे व्यक्तिगत वर्ग में कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने जीता स्वर्ण पदक। दूसरे उत्तर पूर्व ओलंपिक खेल 2022 कहाँ आयोजित किए गए? तो ये थे मेघालय में। 15 अगस्त 2022 को भारत ने कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया? तो भारत ने छिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया। हाल ही में चर्चा में रहा निपम किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है बौद्धिक संपदा से। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा किस शहर में शुरू होगी? तो ये होगी कोलकाता में। भारत की पहली सेलाइन वाटर लॉल्टेन का क्या नाम है? तो ये है रोशनी। भारत डिजिटल मुद्रा स्वामित्व में शीर्ष 20 वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं की सूची में कौन से स्थान पर रहा? तो भारत रहा सातवें स्थान पर। हाल ही में किस राज्य ने अगस्त्य मलाई हाथी रिजर्व की घोषणा की है? ये की है तमिलनाडु ने। हाल ही में फुटबॉल का UEFA super cup 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है रियल मैड्रिड ने। हाल ही में किस देश ने टाइगर रेंज देशों टी आर सीज की पूर्व शिखर बैठक की मेजबानी की? तो ये की है भारत ने।
प्रतिवर्ष विश्व अंगदान दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है तेरह अगस्त को। स्वतंत्रता दिवस 2022 पर कौन सी तोप पहली बार लाल किले पर 21 तोपों की सलामी का हिस्सा बने? तो ये है ए टी ए जी तोप। ओमिक्रॉन वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन सा है? ओमिक्रॉन वैक्सीन को, तो ये है ब्रिटेन। नवरोज उत्सव किस धर्म से संबंधित है? तो ये संबंधित है पारसी धर्म से। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में ग्राम रक्षा गार्ड योजना 2022 लागू की गई? ये की गई जम्मू कश्मीर में। हाल ही में भारत ने किस देश की नौसेना को पहली बार डोर्नियर 228 समुद्री निगरानी विमान सौंपा है? तो ये सौंपा है श्रीलंका को। चर्चा में रही गार्डा झील किस देश में स्थित है? तो ये है इटली में। हाल ही में किसने सतत विकास लक्ष्यों यानी एस डी जीज से संबंधित मंथन मंच का शुभारंभ किया है? तो ये किया है प्रधान वैज्ञानिक सलाह कार्यालय ने। सुल्तान अजलन शाह कप अंतर्राष्ट्रीय पुरुष हॉकी टूर्नामेंट 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? ये किया गया था मलेशिया में। हाल ही में विलियम रूटो किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो ये बने हैं केन्या के। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस वायरस के वेरिएंट का नाम क्लेड्स one two A two B दिए हैं? तो ये दिए हैं मंकी पॉक्स को। हाल ही में किस राज्य का आदिवासी जिला मंडाला देश का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बन गया है? तो ये है मध्य प्रदेश। डिटोल स्कूल स्वच्छता शिक्षा कार्यक्रम किस राज्य में शुरू की गई एक पहल है? तो ये है उत्तराखंड राज्य की पहल। चरखा चाक उत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो ये मनाया गया मध्य प्रदेश में। रेडक्लिफ रेखा भारत और किस देश के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? तो ये है भारत और पाकिस्तान के बीच। चर्चा में रहा उपग्रह ट्रैकिंग पोत युआंग वांग किस देश से संबंधित है? तो ये है चीन से। विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 19 अगस्त को। पहले दो वर्ष में बच्चों के विकास पर ध्यान केंद्रित करने के लिए हाल ही में शुरू किए गए राष्ट्रीय अभियान का क्या नाम है? तो इसका नाम है पालन 1000। वोस्तोक 2022 सैन्य अभ्यास कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हुआ रूस में। मादक पदार्थ, मादक पदार्थों के तस्करों से जुड़ा भारत का पहला पोर्टल कौन सा है? तो ये है निदान पोर्टल। भारतीय रेलवे की सबसे लंबी मालगाड़ी का क्या नाम है? तो ये है सुपर वासुकी। जल जीवन मिशन के तहत 100% हर घर जल प्रमाणन हासिल करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? ये है गोवा।
विश्व मानवतावादी दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 19 अगस्त को। हाल ही में हर घर जल प्रमाणित देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो राज्य तो है गोवा और केंद्र शासित प्रदेश है दादरा नगर हवेली व दमन और दीव। किस राज्य ने Vidyarath school Vidyarath school on wheels परियोजना लॉन्च की है? तो ये लॉन्च की है असम ने। सत्तरवां प्रवासी भारतीय दिवस 2023 कहाँ पर आयोजित होगा? ये आयोजित होगा इंदौर में। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने make India number one mission launch किया है? तो make India number one mission ये लॉन्च किया है दिल्ली ने। वर्ष 2022 में स्वच्छता पखवाड़ा का आयोजन कब किया गया? तो ये किया गया था 16 से 31 अगस्त तक। वर्तमान में केंद्रीय गृह सचिव कौन है? तो ये है अजय कुमार भल्ला। विश्व मच्छर दिवस मॉस्क्यूटो डे कब मनाया जाता है? तो ये है 20 अगस्त को। नमस्ते योजना सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय और किस मंत्रालय की एक संयुक्त पहल है? तो ये है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय और आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय की संयुक्त पहल। हाल ही में लॉन्च किए गए मत्स्य सेतु मोबाइल ऐप के ऑनलाइन मार्केट प्लस फीचर का क्या नाम है? तो इसका नाम है एक्वा बाजार। चर्चा में रही मनीषा कल्याण किस खेल से संबंधित है? तो इनका संबंध है फुटबॉल से। किस राज्य सरकार ने ग्रामीण आजीविका पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? ये की है छत्तीसगढ़ ने। एक्सरसाइज पिच ब्लैक 2022 किस देश में आयोजित हुई? तो ये हुई ऑस्ट्रेलिया में। महिला पुलिस का दसवां राष्ट्रीय सम्मेलन 2022 कहाँ शुरू हुआ? तो ये हुआ शिमला में। अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बनी है? तो ये है अंतिम पंगल। चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो ये है शहीद भगत सिंह के नाम पर। विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 21 अगस्त को। भारत की पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल बस का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो ये किया गया पुणे में। अगस्त 2022 में इस राज्य के मिथिला मखाना को भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया बिहार को। इस कंपनी ने मंकी पॉक्स रोग के परीक्षण के लिए भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित आरटीपीसीआर किट विकसित की है? तो ये विकसित की है ट्रांस एशिया बायोमेडिकल्स ने।
चर्चा में रहा आर्टेमिस तीन किस देश का क्रू मून लैंडिंग मिशन है? तो ये है अमेरिका का। किस राज्य सरकार ने देश की पहली नाइट सफारी शुरू करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो ये दी है उत्तर प्रदेश ने। Rajiv Gandhi centre of advance technology का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? ये किया गया है साथियों जयपुर में। अगस्त 2022 में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की एक आवक्ष प्रतिमा का अनावरण किया? तो ये किया था पराग्वे में। अमेरिका और किस देश के बीच सबसे बड़ा संयुक्त सैन्य अभ्यास उल्ची फ्रीडम शील्ड आयोजित हुआ? तो ये हुआ है अमेरिका और दक्षिण कोरिया के बीच में। सिल्क मार्क एक्सपो 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ नई दिल्ली में। अंतर्राष्ट्रीय दास व्यापार और उसका उन्मूलन स्मरण दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 23 अगस्त को। गरबा किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो ये है गुजरात का। 14 से 21 अगस्त 2022 तक आयोजित खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी पर पंद्रहवां अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में भारत का कौन सा स्थान रहा? तो ये था भारत का स्थान तीसरा। पैंसठवां राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन किस देश में आयोजित हुआ? तो ये हुआ कनाडा में। डीआरडीओ द्वारा विकसित V R S R S A M क्या है? तो ये है तह से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल। राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का आयोजन किस राज्य में हुआ? तो ये हुआ है राजस्थान में। किस राज्य में भारत की पहली वाणिज्यिक अंतरिक्ष स्थितिजन्य जागरूकता वेधशाला स्थापित की जाएगी? तो ये स्थापित की जाएगी उत्तराखंड में। ग्यारहवीं राष्ट्रीय बीज कांग्रेस 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये हुआ था ग्वालियर में। किस देश ने भारत के साथ राजनयिक संबंध राजनयिक संबंधों की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में एक डाक टिकट जारी किया है? तो ये डाक टिकट जारी किया है मिस्र ने। किस राज्य सरकार ने देश की पहली एजुकेशन टाउनशिप परियोजना को मंजूरी दी है? तो ये दी है उत्तर प्रदेश ने। हिंदुस्तान पेट्रोलियम निगम लिमिटेड ने गोबर से संपीड़ित पहली बायोगैस परियोजना कहाँ शुरू की? तो ये शुरू की सांचौर, राजस्थान में। विश्व गुजराती भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है साथियों 24 अगस्त को। किस राज्य ने देश की पहली सरकारी स्वामित्व वाली ऑनलाइन टैक्सी सेवा लॉन्च की है? तो ये लॉन्च की है केरल ने। इकहत्तरवें इंटर सर्विस एक्वेटिक चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? तो ये हुआ विशाखापट्टनम में। हिंदी भाषा में साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 किसको दिए जाने की घोषणा हुई है? तो ये हुई है भगवंत अनमोल को। होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ये स्थित है मोहाली में। विश्व जल सप्ताह 2022 का आयोजन कब से कब तक हुआ? तो ये हुआ 23 अगस्त से 1 सितंबर तक।
फहमीदा अजीम, जिन्हें 2022 के पुलित्जर पुरस्कार के लिए चुना गया है, किस देश से हैं? तो ये हैं बांग्लादेश से। हाल ही में F T X crypto cup किसने जीता? तो ये जीता है मैग्नस कार्लसन ने। किससे यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो एंजेला मर्केल। पहला खेलो इंडिया महिला जूडो टूर्नामेंट 2022 कहाँ से शुरू हुआ? तो ये शुरू हुआ था गुवाहाटी, असम से। अगस्त 2022 में भारतीय विदेश मंत्री ने किस देश में भारतीय दूतावास का उद्घाटन किया? तो ये किया था पराग्वे में। किस देश में हाइड्रोजन से चलने वाली यात्री ट्रेनों का दुनिया का पहला बेड़ा लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च हुआ है जर्मनी में। एशिया की पहली कागज मिल नेपाल लिमिटेड का लोकार्पण कहाँ किया गया? तो ये हुआ है बुरहानपुर में। हाल ही में चर्चा में रही अन्ना मणि कौन है? तो ये हैं एक मौसम वैज्ञानिक। देश में निर्मित पहला विमानवाहक पोत कौन सा है? तो ये है विक्रांत। महिला समानता दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 26 अगस्त को। भारत और किस देश ने कुशियारा नदी के अंतरिम जल बंटवारे पर समझौता ज्ञापन को अंतिम रूप दिया है? तो भारत और बांग्लादेश। चौदहवीं अंडर 19 पुरुष एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है जापान ने। किस नेता को लिबर्टी मेडल 2022 से सम्मानित किया गया है? तो ये मिला है साथियों वोलोडिमिर जेलेंस्की को। अनंगताल झील, जिसे हाल ही में राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया गया है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? तो ये है साथियों नई दिल्ली में। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है 29 अगस्त को। अगस्त 2022 में खादी उत्सव कहाँ आयोजित हुआ? तो खादी उत्सव आयोजित हुआ अहमदाबाद में। लुसाने डायमंड लीग 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता नीरज चोपड़ा ने। नीति आयोग ने किस जिले को सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित किया है? तो किसको किया है? हरिद्वार को। परिवार कल्याण परिवार कल्याण कार्ड योजना किस राज्य से संबंधित है? तो ये संबंधित है उत्तर प्रदेश से। अगस्त 2022 में मार्बल उत्सव कहाँ मनाया गया? तो मार्बल उत्सव मनाया गया नागपुर में। महिला निधि योजना का संबंध किस राज्य से है? तो ये है साथियों राजस्थान से। भारत का पहला भूकंप स्मारक स्मृति वन कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है कच्छ में। प्रतिवर्ष परमाणु परीक्षण के विरुद्ध अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 29 अगस्त को। हाल ही में खबरों में रहे लिंथोई चनम्बम किस खेल से जुड़ी है? तो ये जुड़ी है जूडो से। चर्चा में रहा स्वॉर्म क्या है? तो स्वॉर्म एक ड्रोन प्रणाली है। अटल ब्रिज कहाँ स्थित है? तो अटल ब्रिज स्थित है अहमदाबाद में।
मध्य भारत के पहले टॉय क्लस्टर का शिलान्यास कहाँ पर किया गया? तो ये किया गया है साथियों इंदौर में। हाल ही में किस देश ने दुनिया की सबसे कम प्रजनन दर का अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है? तो ये देश है दक्षिण कोरिया। भारत का पहला थ्री मुद्रित डाकघर थ्री मुद्रित डाकघर कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है बेंगलुरु में। हाल ही में किसे यूरोपीय फुटबॉल महासंघ के वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी चुना गया है? तो किसको चुना गया है? करीम बेंजोमा, बेनजेमा। राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 30 अगस्त को। चर्चा में रहा सुमंग लीला किस राज्य में आयोजित एक पारंपरिक त्योहार है? तो ये है मणिपुर में। मिस दिवा यूनिवर्स 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है दीपिका रॉय ने। हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज बन गए हैं? तो ये हैं जेम्स एंडरसन। अंतरिक्ष में जाने वाले पहली अमेरिकी मूल निवासी महिला कौन है? तो ये हैं निकोल मान। बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2022 किसने पुरुष एकल खिताब जीता? तो इसमें जीता है विक्टर एक्सेल्सन ने। दुनिया के सबसे बड़े वैदिक तारामंडल मंदिर का निर्माण किस राज्य में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा पश्चिम बंगाल में। प्रतिवर्ष हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चौदह सितंबर को। बहुराष्ट्रीय अभ्यास काकाडू 2022 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हुआ था ऑस्ट्रेलिया में। रक्तदान अमृत महोत्सव का आयोजन कब से कब तक किया गया? तो ये हुआ था सत्रह सितंबर से एक अक्टूबर तक। हाल ही में कौन सा बैंक इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी करने वाला देश का पहला बैंक बन गया है? तो ये है एच डी एफ सी। हड़प्पा संस्कृति का दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है राखीगढ़ी, हरियाणा में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो ये है छत्तीसगढ़। चौहत्तरवें प्राइम टाइम एमी अवार्ड्स में बेस्ट ड्रामा सीरीज का अवार्ड किसने जीता? तो ये जीता है सक्सेशन ने। हाल ही में किसके सहयोग से देश में पहली high throughput satellite broadband internet service शुरू करने की घोषणा की है? तो किसके सहयोग से? ह्यूजेस कम्युनिकेशंस इंडिया, इनके सहयोग से शुरू होने वाली है। खाद्य इंडिया द्वारा पहली खादी फैशन शो का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये पहला है, पहला खादी फैशन शो का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये है गांधीनगर में। जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज 2022 कहाँ आयोजित हुई? तो ये हुई थी बंगाल के खाड़ी में। वित्तीय मध्यस्थ कोष यानी कि एफ आई एफ किसके द्वारा प्रस्तावित था? तो ये था विश्व बैंक के द्वारा। संघीय सहयोग संगठन शंघाई सहयोग संगठन का बाईसवां शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये हुआ था उज्बेकिस्तान में। हाल ही में लिखित वाईफाई ने विश्व, ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है इसमें, कलमनो कार्निवल पुस्तक मेला कहाँ आयोजित हुआ? तो ये है अहमदाबाद में। अंतर्राष्ट्रीय डेयरी संघ विश्व डेयरी सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हुआ था ग्रेटर नोएडा में। यूएस ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है कार्लोस अल्कराज ने। चर्चा में रहा ऑपरेशन गियर बॉक्स का संबंध किससे है? तो ये है राजस्व खुफिया निदेशालय। भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट 17A में stealth frigate Y D one two six five three का क्या नाम है? तो इसका नाम है तारागिरी। 11 सितंबर 2022 को श्रीलंका ने किसे हराकर एशिया कप 2022 की ट्रॉफी जीती? तो किसको हराकर जीती? पाकिस्तान को। किस राज्य में पहली बार नागा मिर्चा महोत्सव 2022 आयोजित किया गया? तो ये हुआ था नागालैंड में। हाल ही में भारतीय सेना ने कहां पर प्रहार सैन्य अभ्यास किया? तो ये किया था लद्दाख में। हाल ही में किस देश ने खुद को परमाणु संपन्न देश घोषित किया है? तो ये है उत्तर कोरिया। प्रतिवर्ष विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 10 सितंबर को। सितंबर 2022 में भारतीय सेना और वायुसेना ने किस राज्य में गगन स्ट्राइक संयुक्त अभ्यास किया? तो ये गगन स्ट्राइक कहाँ किया गया? पंजाब में। हाल ही में किसने मिस अर्थ इंडिया 2022 का खिताब जीता? ये तो ये खिताब जीता है वंशिका परमार ने। हाल ही में डीप फ्रीजर इंस्टीट्यूट द्वारा जारी विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का स्थान है नवासीवां। स्वच्छ अमृत महोत्सव कार्यक्रम कब से कब तक आयोजित किया गया? तो ये किया गया सत्रह सितंबर से दो अक्टूबर तक। हाल ही में किस देश ने भारतीय नौसेना के पूर्व प्रमुख एडमिरल सुनील लांबा को मेरिटोरियल सर्विस मेडल से सम्मानित किया है? तो ये किसने? सिंगापुर देश ने। हाल ही में किस भारतीय राज्य ने छात्र योजना, छाता योजना, सॉरी, छाता योजना शुरू की है? तो ये शुरू की है उड़ीसा ने। पनन पथ परिवहन और जल मार्ग मंत्रालय द्वारा कहां पर राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर का निर्माण किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है लोथल में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने पुधुमई पेन योजना शुरू की है? तो ये शुरू की है तमिलनाडु ने। किस राज्य को संस्कृति के लिए सर्वश्रेष्ठ गंतव्य का अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पुरस्कार प्रदान किया जाएगा? तो ये किया जाएगा पश्चिम बंगाल को।
हाल ही में भारत और किस देश ने 26 देशों के लिए काउंटर रैंसमवेयर अभ्यास का आयोजन किया? तो ये किया था ब्रिटेन ने। सितंबर 2022 में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो ये था 132वां। शिक्षा पर्व 2022 का उद्घाटन कहाँ पर किया गया था? तो ये किया गया था नई दिल्ली में। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 8 सितंबर को। सेना के फायर एंड फ्यूरी कॉर्प्स ने कहाँ पर इग्नाइटेड माइंड्स कार्यक्रम की शुरुआत की? तो ये शुरुआत की थी कारगिल में। देश की पहली नेजल वैक्सीन किसके द्वारा विकसित की गई? तो ये की गई भारत बायोटेक द्वारा। हाल ही में किस राज्य में देश का पहला जैव गांव स्थापित किया गया? तो पहला जैव गांव त्रिपुरा में। भारत की पहली माउंटेन बाईसाइकिल विश्व कप प्रतियोगिता की मेजबानी किसने की? तो ये की थी लेह ने। हाल ही में किस राज्य ने एक नई स्कूल स्वास्थ्य योजना सेहत का शुभारंभ किया है? तो ये किया है साथियों हरियाणा ने। हाल ही में किसने 22वें दुबई ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीता है? तो ये 22वां दुबई ओपन शतरंज टूर्नामेंट ये जीता है अरविंद चिदम्बरम ने। इसरो ने इन्फ्लेटेबल एरोडायनामिक डिसेलरेटर तकनीक का सफल परीक्षण कहाँ किया? तो ये किया था थुम्बा में। पीएम श्री योजना किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है स्कूल से। राजपथ का नया नाम क्या है? राजपथ का नया नाम है कर्तव्य पथ। 6 सितंबर 2022 को सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता कहाँ शुरू हुई? तो ये शुरू हुई थी नई दिल्ली में। गैस्टेक मिलान 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? ये किया गया मिलान, इटली में। किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय मोटे अनाज वर्ष के रूप में जाना जाएगा? तो ये रहेगा 2023। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह है, ये सप्ताह है नहीं है, ये सप्ताह है शायद, वीक। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह 2022 की थीम क्या रही? तो ये रही सेलिब्रेट वर्ल्ड ऑफ फ्लेवर। हाल ही में पहला होम्योपैथी अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हुआ था दुबई में। चर्चा में रहा सिनर्जी क्या है? तो सिनर्जी है साइबर सुरक्षा अभ्यास। चर्चा में रही the hero of Tiger Hill किसकी आत्मकथा है? तो the hero of Tiger Hill ये है योगेंद्र सिंह यादव की। ई समाधान पोर्टल का संबंध किस आयोग से है? तो इसका संबंध है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से।
प्रतिवर्ष विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है इकतीस मई को। राष्ट्रीय उद्यान के अंदर सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाला देश का दूसरा राज्य कौन सा है? तो वो है छत्तीसगढ़। हाल ही में किस संस्थान ने परम आनंद सुपर कंप्यूटर को कमीशन किया है? तो इसको कमीशन किया है IIT Gandhinagar. Gen next democracy network कार्यक्रम किस संस्था या संगठन की पहल है? तो ये है भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद। हाल ही में केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम को कब तक लागू रखने के विस्तार को मंजूरी दी है? तो ये है 2025 से 2026 तक। हाल ही में किस देश ने हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जिरकॉन का सफल परीक्षण किया है? तो जिरकॉन का सफल परीक्षण किया है रूस ने। एक जून 2022 को हर घर दस्तक अभियान का दूसरा चरण शुरू होगा। यह किससे संबंधित है? तो यह है कोविड टीकाकरण। हाल ही में किस राज्य में डाक विभाग ने पहली बार ड्रोन का उपयोग करके मेल डिलीवर किया? तो ये है गुजरात। गुजरात में पहली बार ड्रोन का प्रयोग करके मेल डिलीवर किया। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के खिलाड़ियों के लिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की घोषणा की है? तो ये की है राजस्थान ने। हाल ही में जारी Forbes thirty under thirty Asia list 2022 में सर्वाधिक प्रविष्टियों की संख्या के मामले में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो इसमें है भारत शीर्ष पर। अक्सर चर्चा में रहने वाली ये टाइपिंग मिस्टेक थोड़ी सी, अस्त्र मार्क एक एक मिसाइल है। कौन सी मिसाइल है? हवा से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल। हाल ही में भारत और पाकिस्तान के बीच स्थायी सिंधु आयोग की 118वीं बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये हुई थी नई दिल्ली में। एक जून 2022 को नाबार्ड ने कहाँ पर माई पैड माई राइट्स कार्यक्रम की शुरुआत की? तो ये की थी लेह में। हाल ही में जाने माने शख्सियत कृष्ण कुमार का निधन हो गया है। वे थे एक गायक। हाल ही में किस देश ने संयुक्त अरब अमीरात के साथ एक मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, जो अरब देश के साथ अपना पहला बड़ा व्यापार समझौता है? तो ये किया है इजराइल ने। एक जून 2022 को पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है दक्षिण कोरिया ने। एक से जो दो जून 2022 को शिक्षा मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये किया गया था गांधीनगर, गुजरात में। प्रतिवर्ष विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है एक जून को। हाल ही में किस सार्वजनिक उपक्रम ने जैव विविधता नीति 2022 जारी की है? तो ये की है राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड ने।
प्रतिवर्ष तेलंगाना का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दो जून को। चर्चा में रही फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? तो फूलों की घाटी स्थित है उत्तराखंड में। वित्तीय वर्ष 2021-22 में भारत के वस्त्रों के शीर्ष निर्यात गंतव्य देश कौन सा रहा है? यानी कि एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन कौन सा रहा है? अमेरिका। एक जून 2022 को जारी Times Higher Education Asia University ranking 2022 में कौन सा भारतीय संस्थान शीर्ष पर रहा? तो ये रहा Indian Institute of Science Bengaluru. हाल ही में उनसठवें international congress conference of computer expert में टॉप 500 सुपर सुपर कंप्यूटर्स की लिस्ट में किसने, किसी दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर चुना गया? तो ये चुना गया है फ्रंटियर अमेरिका को। हाल ही में किसे नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो का महानिदेशक नियुक्त किया गया? जुल्फिकार हसन को। हाल ही में वेस्टइंडीज के किस खिलाड़ी को पाकिस्तान के तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार सितारा ए पाकिस्तान से सम्मानित किया गया? सितारा ए पाकिस्तान तो किसको? डेरेन सैमी को। दो तीन जून 2022 को कहाँ पर स्टॉकहोम प्लस फिफ्टी का आयोजन किया गया? तो ये किया गया है स्वीडन में। अक्सर राष्ट्रीय समाचार पत्रों की सुर्खियों में रहने वाला शब्द हिमारस क्या है? ये किसको निरूपित करता है? तो हिमारस है एक रॉकेट लॉन्च सिस्टम। हाल ही में भारतीय निर्यातकों और विदेशी क्रेताओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के केंद्र के रूप में किस पोर्टल का शुभारंभ किया गया है? तो किसका? भारतीय व्यापार पोर्टल का शुभारंभ किया गया है। प्रतिवर्ष विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये है तीन जून को। हाल ही में किसे सशस्त्र सीमा बल का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? एस एल थाउसेन को। जून 2022 में देश का पहला और एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप कहाँ स्थापित किया गया? तो ये स्थापित किया गया देवस्थल उत्तराखंड में। ऑपरेशन महिला सुरक्षा किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है रेलवे सुरक्षा बल से। हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी छात्र ने 2022 स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी में पहली बार स्पेल ऑफ मुकाबले में खिताब जीता है? तो ये किसने जीता है? हरिनी लोगन ने। 4 जून 2022 को खेलो इंडिया यूथ गेम्स किस राज्य में शुरू हुए? ये हुए थे, ये शुरू हुए हरियाणा में। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने किस देश का नाम बदलने के अनुरोध को स्वीकार कर लिया था? तो ये तुर्की। 3 जून 2022 को आईएनएस निशंक और आईएनएस अक्षय को कहां पर सेवा मुक्त किया गया? तो इनको मुंबई में। 2 जून 2022 को जानी मानी शख्सियत भजन सोपार सोपोरी का निधन हो गया। वे थे एक संतूर वादक। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने सड़कों और कॉलोनियों का नाम बी आर अंबेडकर के नाम पर रखने की योजना बनाई है? तो यह है नई दिल्ली। प्रतिवर्ष विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को। चर्चा में रहा पुनीत सागर अभियान का संबंध किससे है? राष्ट्रीय कैडेट कोर से। तीन जून 2022 को शुरू की गई श्रेष्ठ योजना का संबंध किससे है? तो श्रेष्ठ योजना का संबंध है अनुसूचित जाति से। हाल ही में कहां पर आईएएस हेरिटेज सेंटर बनाने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो ये हुए हैं चंडीगढ़ में। चार जून 2022 को किसने फ्रेंच ओपन 2022 में महिला सिंगल का खिताब जीता? तो ये जीता है इगा स्वियातेक ने। पाँच जून 2022 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहां पर संत कबीर अकादमी और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया था? तो ये किया था मगहर, उत्तर प्रदेश में। हाल ही में किस राज्य की एंटरप्राइज आर्किटेक्चर परियोजना को सूचना सोसाइटी फॉर्म 2022 पर संयुक्त राष्ट्र के विश्व शिखर सम्मेलन में सम्मानित किया गया? तो ये था मेघालय। हाल ही में किस संस्था ने देश का पहला कृषि भूमि मूल्य सूचकांक जारी किया है? तो ये जारी किया है आईआईएम अहमदाबाद ने। हाल ही में किस राज्य ने गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष स्वास्थ्य देखभाल कार्यक्रम आंचल की शुरुआत की है? तो आंचल की शुरुआत की है राजस्थान में। हाल ही में किस राज्य ने फेसलेस क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय लॉन्च किया है? तो ये किया है महाराष्ट्र ने। प्रतिवर्ष विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस का आयोजन कब किया जाता है? तो ये किया जाता है सात जून को। पाँच जून 2022 को किस देश की पुरुष हॉकी टीम ने F I H hockey five S championship का खिताब जीता? तो ये जीता है भारत ने। हाल ही में किस राज्य ने सौ साल बाद भारतीय लिपस्टिक पौधे की खोज की है? तो ये खोज हुई है अरुणाचल प्रदेश में। पाँच से सोलह जून 2022 तक भारत और किस देश के बीच संप्रीति एक्स संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास का आयोजन हुआ? तो ये हुआ था भारत और बांग्लादेश के बीच। पाँच जून 2022 को शुरू की गई वैश्विक पहल एल I F E में ई किसे संदर्भित करता है? तो ये ई करता है इन्वायरमेंट को। सात जून 2022 को गृह मंत्री अमित शाह कहां पर राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन करेंगे? तो ये पास्ट का है, मतलब पुराना currentaffairs है, तो ये हुआ था नई दिल्ली में। हाल ही में भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण द्वारा ई राइट चैलेंज कार्यक्रम की जारी रैंकिंग में कौन सा शहर देश में पहले स्थान पर है? तो स्थान है, शहर है इंदौर। 2 से 9 जून 2022 तक किस राज्य में कांगड़ा वैली समर फेस्टिवल 2022 का आयोजन किया जा रहा था? तो ये था हिमाचल प्रदेश। चर्चा में रहा मिट्टी बचाओ आंदोलन, save soil save soil movement किसने शुरू किया था? ये शुरू किया था सदगुरु जग्गी वासुदेव ने। हाल ही में किस झील में मछली पकड़ने वाली पिल्लियों के लिए दुनिया का पहला गणना अनुमान लगाया गया? तो ये था चिल्का झील में। प्रतिवर्ष विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है, ये ये है 8 जून को। 6 जून 2022 को किस देश में बहुराष्ट्रीय शांति वाहिनी अभ्यास एक्स खान क्वेस्ट 2022 आरंभ हुआ? तो ये हुआ था मंगोलिया में। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी पुरस्कार 2022 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया? तो ये है विक्की कौशल। 6 जून 2022 को अग्नि चार यानी कि अग्नि फोर बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया। तो ये जो अग्नि फोर है वो क्या है? तो ये है सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल। 5 जून 2022 को जारी पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो 180 में। सीडीएस की नियुक्ति से संबंधित नियमों में बदलाव करते हुए कितने वर्ष से कम आयु के लेफ्टिनेंट जनरल या जनरल स्तर के सेवारत या सेवानिवृत्त अधिकारी को सीडीएस नियुक्त किया जा सकता है? तो कितने हैं? बासठ वर्ष। हाल ही में वर्ल्ड समिट इंफॉर्मेशन सोसाइटी 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया था जिनेवा में। 5 जून 2022 को ब्लू ड्यूक तितली को किस राज्य की राज्य तितली घोषित किया गया है? तो ये है सिक्किम राज्य। हाल ही में बजराम बेगज किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो अल्बानिया। सो, ये हमने पढ़ लिए हैं पिछले छः महीनों के करंट अफेयर। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा हो then please do subscribe to our YouTube channel. Various competitive exam से रेलेवेंट कंटेंट हम इस चैनल पर लाते रहते हैं, तो कृपया इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। यह है वीडियो का अंत। Thank you and have a nice day.